हो गई।
ओम गजानन गणाधिभूत सेविथम कपीत्थजम्बुफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकम् नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम्। नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम्। प्रिय साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सूर्यमल्ल मीसण। देखिए, ये मिश्रण भी है और आपके पाठ्यक्रम में मीसण लिखा है। मीसण एक चारण कुल की एक शाखा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और उसी मिश्रण शाखा के एक प्रतिष्ठित परिवार में कार्तिक बदी एकम संवत 1872 विक्रम को बूंदी राजस्थान में सूर्यमल्ल मीसण का जन्म हुआ। आप सभी साथी एक बार जुड़ जाएं, हम जो है इस व्याख्यान को प्रवर्तित करेंगे। प्रिय साथियों, सूर्यमल्ल मीसण के जीवन परिचय के संबंध में हम पहले बात कर चुके हैं साहित्य में, इसलिए मैंने पुनरावृत्ति समझी और मैं साक्षात आपको लिए चलूंगा वीर सतसई पर। देखिएगा, वीर सतसई जो है उसमें आरंभिक 20 दोहे हैं। कितने दोहे हैं? 20 दोहे हैं जो आपके इस पाठ्यक्रम में जो है वो सम्मिलित किए गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। चलिएगा, तो इसी के साथ जो है मैं इसको शुरुआत करूंगा साथियों वीर सतसई की। चलिए, वीर सतसई जो है वो वीर रस प्रधान रचना है। वंश भास्कर इनकी एक रचना है, वंश भास्कर। प्रिय साथियों, वंश भास्कर इनकी कीर्ति का एकमात्र एकमात्र आधार स्तंभ ग्रंथ माना जाता है। एक छंदोमयूख इनकी रचना है, छंदोमयूख, छंदोमयूख। एक जो है बलवद विलास, बलवद विलास। जब ये 10 वर्ष की उम्र के थे तब इन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ रखा था और उसका नाम है राम रंजाट। कुल इनके 8 ग्रंथ माने जाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक सती रासो, सती रासो और एक जो है फुटकल छंद के नाम से है, फुटकल छंद भी इन्हीं की रचना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और एक रचना जो है इनकी धातु रूपावली, धातु रूपावली। और एक जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं वो है वीर सतसई, वीर सतसई। तो ये आठ रचनाएं जो हैं सूर्यमल मिश्रण ने अपने जीवन काल में लिखी। प्रिय साथियों, हम इसमें से वीर सतसई की बात कर रहे हैं और आप एक बार सभी साथी जुड़ जाएं, उसके बाद में हम विस्तार से इसके बारे में बात करेंगे। वीर सतसई वीर रस प्रधान ग्रंथ है और राजस्थान में वीर रसावतार के रूप में प्रसिद्ध है। वीर रसावतार, वीर रस के अवतार, वीर रसावतार जो है वो कौन है? सूरजमल या फिर सूर्यमल्ल मिश्रण या फिर मिश्रण, हम दोनों नामों से कह सकते हैं। और इसका रचनाकाल, वीर सतसई का जो रचनाकाल है वो संवत 1914 ईस्वी माना जाता है, ध्यान रखिएगा। इसकी जो भाषा है वो अर्वाचीन डिंगल है। राजस्थानी के, राजस्थानी की जो शैली है डिंगल और पिंगल, उसमें साहित्य की प्रश्नोत्तरी भी करवा देंगे। आज एक बार हम इसको कर लेते हैं। प्रिय साथियों, इसकी जो भाषा है वो अर्वाचीन डिंगल है और शैली जो है वो ओज गुण प्रधान है। ओज गुण प्रधान जहां पर ही होगा वहां पर गोड़ी रीति हो जाएगी। कौन सी रीति हो जाएगी? गोड़ी रीति। और वैण सगई अलंकार है। ये वैण सगई देखिएगा, वैण सगई या फिर इसी को हम बोलते हैं वर्ण सगई या इसी को हम बोलते हैं वर्ण सगई, तीनों ही नाम इसमें आएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। प्रिय साथियों, ये एक शब्दालंकार है। क्या है? शब्दालंकार है और जिसे हम अनुप्रास कह सकते हैं। लेकिन ये चारण जाति जो है, चारण कुल या चारण जाति का प्रसिद्ध अलंकार माना जाता है, प्रसिद्ध अलंकार माना जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये वैण सगई जो है ये होता क्या है, इसमें ये आपको ध्यान रखना है कि किसी दोहे के, दोहे का, दोहे का, दोहे के, किसी दोहे के, किसी दोहे के आरंभिक वर्ण की उस दोहे की अंतिम पंक्ति के पहले शब्द, मानी जो पहला शब्द है, पहले शब्द में आवृत्ति देखी जाती है।
आवृत्ति देखी जाती है। और यह है जो है आपका वैण सगई या फिर वर्ण सगई या फिर वैण सगई, ये तीनों ही नाम इसके हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिएगा, हम बात कर रहे हैं वीर सतसई की, बिहारी भी करा चुका हूं बेटा। इसका रचना काल 1914 है। शैली कौन सी है? अर्वाचीन डिंगल है, सॉरी माफ करें, भाषा कौन सी है? अर्वाचीन डिंगल है। शैली औजगुण प्रधान अर्थात गौड़ी शैली है। वैण सगई प्रधान अलंकार है। कुल 288 दोहे हैं। देखिए, जब नाम सतसई रख दिया गया तो दोहे जो हैं वह जो है 288 क्यों है? क्योंकि प्रामाणिक रूप से वैसे सतसई का मतलब है 700 दोहों का संकलन, लेकिन प्रामाणिक रूप से हमें 288 दोहे ही प्राप्त होते हैं। वीर सतसई में सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित दोहे हैं। जब यहां पर एक डंग की एकरी, आगे हम लोग बात करेंगे, एक दोहे में आएगा कि जब अंग्रेजों का आधिपत्य था 1914 को आप याद कीजिएगा, अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति का बिगुल बज रहा था उस समय की यह रचना है। 1914 में से, क्योंकि यह विक्रम संवत है, उसमें से माइनस फिफ्टी सेवन जब हम करते हैं तब इस रचना का जो काल है वो अठारह सौ सत्तावन आ जाता है। ये विक्रम संवत तो 1914 है, लेकिन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की यह रचना है। ये वो काल था जब भारत के जो देशी राजा जो थे वह भोग विलास में डूब गए थे, अपना पौरुष भूल गए थे। ऐसी हताश और निराश जो राजवर्ग जो था, जो क्षत्रिय जो थे, उनको वापस से अपना स्वरूप याद दिलाने के लिए, स्मरण कराने के लिए सूर्यमल मिश्रण ने एक अद्भुत ग्रंथ लिखा जिसे हम वीर सतसई कहते हैं। यह आपको ध्यान रखना है। तो ये जो वीर सतसई है उसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित दो हैं, जिनमें राजस्थान की वीरांगनाओं एवं योद्धाओं की मनोदशा का चित्रण किया गया है। वस्तुतः ये काव्य भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का काव्यात्मक उद्गार है। वीरांगनाओं का त्याग और मातृभूमि के प्रति प्रेम की भावना एवं राष्ट्र प्रेम वीर सतसई ग्रंथ में एक तरफ से साकार हो उठा है। अब यहां पर देखिएगा, हमारी परंपरा रही है, मैंने आपको कई बार बताया कि जब कभी भी कोई कवि किसी ग्रंथ की रचना करता है तो आरंभ में वो मंगलाचरण करता है, और यहां पर सूर्यमल मिश्रण ने नमस्कारात्मक मंगलाचरण किया है। भारतीय काव्य परंपरा में, भारतीय काव्य परंपरा में, परंपरा में कवि जब कभी भी, कवि जब कभी भी किसी ग्रंथ का, किसी ग्रंथ का प्रणयन करता है, प्रणयन करता है, करता है, उससे पूर्व, उससे पूर्व वह अपने, वह अपने इष्ट या उपास्य जो देव हैं, देव की स्तुति करता है, स्तुति करता है। और ये देव स्तुति जो है उसी को हम क्या बोलते हैं? मंगलाचार या मंगलाचरण। ये मंगलाचरण जो है वो तीन प्रकार के होते हैं। एक है वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण, वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण, एक है नमस्कारात्मक मंगलाचरण और एक है आशीर्वादात्मक मंगलाचरण। यहां पर प्रधान रूप से तो नमस्कार किया गया है, लेकिन गौण रूप से वस्तु निर्देशात्मक और आशीर्वादात्मक मंगलाचरण भी इसमें देखने को हमें मिल रहा है। तो आइए मैं पहला दोहा आपके सम्मुख रख रहा हूं। आप सभी साथी, सर कोई ऐसा मंत्र बताओ जिससे परीक्षा पास हो जाए। आज हम बात करेंगे अंत में, चलेगा नरेश यादव बने रहिएगा, अंत क्लास के अंत में ऐसा मंत्र देने वाला हूं, चलेगा। तो साथियों यहां पर देखिएगा, ये जो पहला जो दोहा है ये किसके रूप में है? मंगलाचरण के रूप में है। किसमें है? मंगलाचरण के रूप में है। क्या कह रहे हैं कवि? कह रहे हैं, लाऊं पे सिर लाज हूं सदा कहाऊं दास, गणवेई गाऊं तुझ गुण पाऊं वीर प्रकाश। मेरे साथ बोलिएगा, लाऊं पे सिर लाज हूं सदा कहाऊं दास, गणवेई गाऊं तुझ गुण पाऊं वीर प्रकाश। हम इसके शब्दार्थ को जाने उससे पहले मैं आपको समझा देता हूं कि वर्ण सगई या वर्ण सगई क्या होता है। यहां शुरुआत में ल आया, यहां पर भी ल है, बात समझ में आई होगी। यहां पर स आया, यहां पर भी स आया, तो यहां वैसे तो आरंभ में आना चाहिए था, लेकिन अंत में भी हो सकता है। यहां पर ग और यहां पर ग, यहां पर प और यहां पर भी प। अब इस भाव से आपको वापस पढ़ना है। तो आइएगा, मंत्र की बात करेंगे लास्ट में, लेकिन अभी इसको सुनिएगा, बहुत आनंद के साथ सुनिएगा। प्रिय साथियों मेरे साथ आप सभी बोलिएगा, लाऊं पे सिर लाज हूं सदा कहाऊं दास, गणवेई गाऊं तुझ गुण पाऊं वीर प्रकाश।
पहले तो यह ध्यान रखना है कि डिंगल शैली जो है, जहां पर भी तालव्य शकार और मूर्धन्य जो शकार होता है उसके स्थान पर स हो जाता है। तो प्रकाश शब्द को वैसे तो हम यूं लिखते हैं, लेकिन ये श के स्थान पर स हो गया। आइए मैं एक एक अर्थ बताता हूं। लाऊं का अर्थ है लाता हूं, ध्यान लगाता हूं, लाता हूं या ध्यान, वैसे इसमें लिखा हुआ है लाता हूं ध्यान लगाता हूं, लाता हूं या ध्यान लगाता हूं। पई, ये पई जो है इसका अर्थ है चरणों पर, पई मानी चरणों पर। सिर, अपने सिर को, लाज हूं, लाज के साथ अर्थात पूरी लज्जा के साथ सूर्यमल मिश्रण कह रहे हैं। गणेश गजानन की इसमें स्तुति है। गणवई का मतलब है गणपति। मैं पूरी लज्जा के साथ या पूरी जो है सलज्ज होकर के अपना जो सिर है आपके चरणों पर लाऊं मनी लाता हूं, क्योंकि मैं सदा ही, सदैव ही, हमेशा ही कहा हूं, कहलाना चाहता हूं, आपका दास कहलाना चाहता हूं। और दास का जो सिर है वो हमेशा चरणों में होना चाहिए स्वामी के, और इसलिए वो कह रहे हैं लाऊं पे सिर लाज हूं सदा कहाऊं दास, गणवेई गाऊं तुझ गुण पाऊं वीर प्रकाश। आगे वो कह रहे हैं गणवेई शब्द है गणपति, ये गणपति जो है इसी का रूप है गणवई। गणवई बन जाता है और गणवई से फिर जो शब्द बनता है वो बनता है गणवई से फिर जो शब्द बनता है वो है गणवई, गणवई। अब यहां पर कहीं कहीं इसके पाठ में गणवई ऐसा अर्थ भी आता है, ऐसा पाठ भी मिलता है, इसका अर्थ भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मूल पाठ में जो है आ, यही गणवई शब्द दिया गया है और इसीलिए मैंने इसको लिया है। नरोत्तम दास स्वामी में यही पाठ दिया गया है। तो गणवई मानी हे गणपति, गाऊं मैं तुम्हारा जो है गुण गा रहा हूं, तुझ मानी तुम्हारा, जो तुम्हारा अलौकिक गुण है, जो किसी भी कार्य में विघ्न विनाशक है, जो किसी भी कार्य में, सर कॉलेज कोर्स के बारे में बताएं, 24 तारीख बाद में शुरू करेंगे बेटा। गणवई हे गणपति मैं आपका गुण गाता हूं, तुझ मनी तुम्हारा गुण का ध्यान करता हूं, गाता हूं। क्यों गा रहा हूं? क्योंकि वो कह रहे हैं पाऊं मनी मैं प्राप्त कर पाऊं वीर प्रकाश, मैं वीरता का प्रकाश मनी वीर सतसई की रचना कर रहा हूं। महात्मा बुद्ध महान थे, एक वचन ही है, जो आदरणीय व्यक्ति होते हैं उसके लिए बहुवचन का क्रिया का प्रयोग होता है। पाऊं मनी मैं प्राप्त करूं वीर प्रकाश, मैं वीरता का, वीरत्व के प्रकाश को प्राप्त करूं, और इसलिए हे गजानन, हे गणपति, मैं आपकी स्तुति करता हूं।
और मैं मेरा जो आप मेरा जो सिर है वो लज्जा के साथ आपके चरणों पर रखता हूं। मैं तुम्हारा सदैव दास कहलाना चाहता हूं और हे गणपति तुझ तुम्हारा गुण सदैव गाना चाहता हूं। क्यों? क्योंकि पाऊं वीर प्रकाश, मैं जो है ये वीर सतसई की रचना करना चाहता हूं और इसलिए मैं आपके आशीर्वाद लेकर के आपको नमस्कार करके और जो है इस वीर सतसई का प्रणयन करना चाहता हूं। अब देखिएगा ये अर्थ है, आप इसको पढ़ लेना, मैं इसका भावार्थ जो है वो बता देता हूं। साथियों भावार्थ, हे गणपति, हे गणपति, मैं लज्जा, लज्जा का अर्थ है विनय से आपके चरणों में अपना मस्तक नवाता हूं। मैं तो सदा से ही आपका दास कहलाता हूं, मैं तो सदैव ही आपका दास कहलाता हूं, मैं आपका गुणगान करता हूं ताकि मुझे वीरत्व का प्रकाश, वीर प्रकाश मानी वीरत्व का प्रकाश मिले, अर्थात मैं परिपूर्ण काव्य का एक प्रणयन कर पाऊं। साथियों आपसे पूछा जा सकता है वीर सतसई के आरंभ में, वीर सतसई के आरंभ में कवि द्वारा, आरंभ में कवि द्वारा किसकी स्तुति की गई है? कवि द्वारा किस देव की स्तुति की गई है? किस देव की स्तुति की गई है? तो आपको यह ध्यान रखना है कि पहले में तो गणेश है और गणेश को पूजने के बाद में, स्मरण करने के बाद में दूसरी जो स्तुति है वो है सरस्वती की। वाणी जगरानी, उस शब्द से वो जो है मां सरस्वती की, विद्या की अधिष्ठात्री मां सरस्वती की स्तुति करते हैं। तो गणेश और सरस्वती दोनों की स्तुति इसके अंदर है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, भारतीय लेखन परंपरा के अनुसार यहां भी कवि ने आरंभ में मंगलाचरण का निर्वहन करते हुए उक्त दोहा मंगलाचरण के रूप में प्रस्तुत किया है, जिसमें लाज शब्द का अर्थ विनम्रता भी लिया जा सकता है। इस दोहे में राजस्थानी शब्दों का सुंदर प्रयोग किया गया है। वयण सगई, वयण सगई अलंकार का प्रयोग किया गया है और शांत रस का दोहा है, इसमें वीर रस नहीं है, यह भी आपको ध्यान रखना है। आगे चलिए, दूसरा दोहा जो है विद्या की अधिष्ठात्री, विद्या की अधिष्ठात्री, जिसे यहां पर, जिसे यहां पर जगत की, जगत की वाणी की रानी, वाणी की रानी शब्द से कहा है। वाणी जग रानी, वलई, वलई का अर्थ है सुशोभित होना, वलई माने सुशोभित होना। और मैं चिंतानी, अब आपसे पूछा जा सकता है चिंतानी का अर्थ क्या है? चिंतन, ध्यान, चिंतन, ध्यान या स्तुति, ये इसका अर्थ है। मूढ़ जो है वो किसको कहते हैं? मूर्ख को कहते हैं। अगूढ़ का अर्थ क्या है? स्पष्ट करना। और गानी मनी जो है, जो है गुणगान करता हूं। और अतुल अर्थात अतुलनीय है, जानी जान करके उर हृदय में आनी ला करके। अब यहां पर वो क्या कह रहे हैं मेरे साथ आप जो हैं अब प्रारंभ और आरंभ में अंतर जो है वो आज नहीं बताएंगे, ये क्योंकि साहित्य की क्लास है तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जो है बिल्कुल शांत होकर के आज इस व्याख्यान को सुने। व्याकरण पर मैं हमेशा आपसे वैसे डिस्कस करता हूं, तो उस क्लास में आप इसको पूछ लें। चलिएगा, कह रहे हैं आणी उर्जाणी अतुल गाणी कर्ण अगूढ़, वाणी जगराणी वलई मैं चिंताणी मूढ़। मेरे साथ बोलिएगा, आणी उर्जाणी अतुल गाणी कर्ण अगूढ़, वाणी जगराणी वलई मैं चिंताणी मूढ़। अब पहला प्रश्न आपसे यह बनता है कि इस श्लोक में जो है कहां पर वैण सगाई का निर्वहन नहीं किया गया है, तो यहां पर ग, यहां पर ग आना चाहिए था। दूसरा जो पद है, क्योंकि दोहे में चार पद होते हैं, एक दो तीन और चार। पहले पद में आ अ व व म म, और यहां पर ग जो है आरंभ में नहीं है, इसलिए पूरी तरह से दूसरा जो चरण है उसमें वयन सगाई अलंकार का। मुझे हिंदी स्कूल व्याख्याता के लिए आपसे पढ़नी है, देखिएगा ऑफलाइन बेस तो संभव तय नहीं होगा, लेकिन ऑनलाइन बेस 24 तारीख से शुरू हो जाएगा। 24 दिसंबर से कॉलेज लेक्चर का जो है पाठ्यक्रम शुरू कर दिया जाएगा। प्रिय साथियों, आणी का मतलब क्या है? आणी का मतलब है ध्यान लगाना या आना। उर हृदय को कहते हैं, जानी जान करके, अतुल अर्थात अतुलनीय। हे मां सरस्वती, मैं अपने हृदय में, मैं अपने हृदय में ध्यान लगाकर, उर्मनी हृदय में ध्यान लगाकर और जान करके, इस चीज को जान करके कि तुम अतुलनीय हो, तुम्हारा वैभव जो है, तुम्हारी जो शक्ति है वो अतुलनीय है, और ये जान करके मैं आपका ध्यान करता हूं। गाणी करण अगूढ़, और मैं आपके गुणों को गा रहा हूं। क्यों? क्योंकि करण अगूढ़, मुझे इस संसार में जो विद्या है उसको स्पष्ट करना है, इसलिए मैं इसको जो है आपका गुण गा रहा हूं। वाणी, वाणी जग रानी वलई, ये पूरे संसार में वाणी अर्थात जगत की जो रानी है, जो वाणी के रूप में वलई मनी सुशोभित हो रही है। मैं सूर्यमल मिश्रण चिंताणी मूढ़, मैं तो मूढ़ हूं, मैं अज्ञानी हूं, मेरा सामर्थ्य, हे मां मेरा सामर्थ्य जो है, बिल्कुल किशन कुमार, बिल्कुल बहुत बहुत आशीर्वाद। प्रिय साथियों, थर्ड ग्रेड की पुस्तक जो है वो आ जाएगी, अभी इसके ऊपर देखें तो मैं मूढ़ हूं, मैं अज्ञानी हूं, और मैं अज्ञानी होते हुए भी मैं चिंतानी, मैं मन में उसका चिंतन करता हूं और चिंतन करना चाहता हूं। देखिए, आणी का अर्थ है लाया या धारण किया। संस्कृत में एक शब्द है आनीता, उसी आनीता से आणी बना है, आई मनी आविर्भूत हुई। जानी का अर्थ क्या है? जाना, उर मनी हृदय, जानने वाली, अतुल अर्थात जिसकी तुलना ना की जा सके, जो अतुलनीय हो। गानी का अर्थ पूछा जा सकता है गायन किया, गुणगान किया। पूरी वीर सतसई में जो 120 जो 20 दो है आपके पाठ्यक्रम में है, उसका एक एक शब्द का मैं अर्थ बता रहा हूं, आप इसको सुनिएगा।
गानी अर्थात गायन किया, करण अर्थात करने के लिए, किसको करने के लिए, अगूढ़, जो गूढ़ ज्ञान है उसके स्वरूप को अगूढ़ अर्थात स्पष्ट करने के लिए, जो गूढ़ ज्ञान है उसके स्वरूप को स्पष्ट करने के लिए वाणी जगरानी, वाणी के जगत की रानी अर्थात मां सरस्वती, वले मनी पुनः फिर या सुशोभित हो रही है, यह भी अर्थ इसका लिया जा सकता है। चिंतानी मनी ध्यान या चिंतन किया है, मूढ़ मूर्ख या अज्ञानी। आइए अर्थ जानते हैं। अब यहां पर भावार्थ, महाकवि मिश्रण ने गणेश जी की वंदना के पश्चात ज्ञान, विद्या एवं विविध कलाओं की अधिष्ठात्री देवी मां सरस्वती की वंदना इस दोहे में की है। वाग देवी ही समस्त प्रकार के ज्ञान और उसकी अभिव्यक्ति की प्रदात्री हैं। जिस मां सरस्वती की महिमा अतुलनीय समझकर मैंने अपने हृदय में धारण किया है। देखो, आणी उर जानी अतुल, जिस मां सरस्वती की महिमा को मैं अतुल अतुलनीय जानकर जिसे मैंने मेरे हृदय में उर मनी हृदय में आणी मनी धारण किया है, तथा जिस गूढ़ ज्ञान के स्वरूप को स्पष्ट करने वाली जो विद्यादात्री का मैंने गुणगान किया है, आज पुनः मुझ मूढ़ ने अर्थात मूर्ख ने जगत की स्वामिनी उस वाग देवी शारदा का स्मरण किया है, ध्यान किया है। ये यहां पर जो है भाव है। इस दोहे में राजस्थानी शब्दों का सुंदर प्रयोग है और वैण सगाई का प्रयोग किया गया है और ये भी शांत रस का दोहा है, क्योंकि जहां पर भी भक्ति होती है वहां पर शांत रस होता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे जो है तीसरा दोहा, वर्ण सगाई वालियां पे कीजे रस पोस, बीर हुताशन बोल में दिसे हे कन दोष। मेरे साथ सभी साथी बोलेंगे, वर्ण सगाई वालियां पे खीजे रस पोस, बीर हुतासन बोल में दिसे हे कन दोष। यहां पर जो भाव है उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं कि इस दोहे का जो शब्दार्थ है वो क्या होगा। चलिएगा तो इस शब्दार्थ की हम लोग बात करेंगे। तो यहां पर देखिएगा, शब्दार्थ जो है इसका वो जो है कहा गया है कि वर्ण सगाई वालियां, वर्ण सगाई वालियां, वर्ण सगाई क्या है? देखो व और व, प और प, ब और ब, द और द। तो यहां पर वर्ण सगाई वालियां अर्थात वर्ण सगाई जो अलंकार है उसके माध्यम से जो है कोई रचना की जाती है, उसमें पेखीजे नहीं अर्थात नहीं दिखाई देता है, रस पोष, उसी में रस का पोषण होता है। चारण काव्य में यह प्रसिद्ध है कि जिस काव्य में वर्ण सगई अलंकार होगा उसी में पेखीजे, उसी में परिपुष्ट होता है, रस का पोषण होता है।
परंतु मेरी जो वीर सतसई जो है, सूर्यमल मीसण कह रहे हैं कि इसमें जो है वैण सगई का पूर्णतः, वैण सगई अलंकार का पूर्णतः निर्वाह नहीं किया गया है। परंतु फिर भी क्यों? क्योंकि वीर हुतासन बोल में वीर मानी वीरता पूर्वक, वीरतापूर्ण या वीरता से युक्त हुतासन या वीर रूपी, वीर रस रूपी जो अग्नि है, हुतासन मानी अग्नि है, उसके बोल अर्थात उसके वचन में या उसके कहने में वैण सगई अलंकार नहीं भी है तब भी दिसे अर्थात दिखाई देता है, हेक एक भी न दोष, कोई भी दोष नहीं दिखाई देता। इसलिए मेरे इस वीर सतसई में भले ही वैण सगई अलंकार का पूरी तरह से निर्वहन नहीं किया गया है, क्यों? तब भी इसमें कोई दोष नहीं है, क्योंकि वीर की अग्नि जो है, वीर रस की जो अग्नि है, उसमें सारे के सारे दोष जो है वो भस्म हो जाते हैं। भाव ये है, मिश्रण ये कहना चाहते हैं कि मैंने जो ये वीर सतसई की जो रचना की है उसमें वैण सगई अलंकार का पूरी तरह से निर्वहन नहीं किया है, फिर भी इसके अंदर जो है कोई दोष नहीं है। क्यों? क्योंकि वीर हुतासन बोल में वीर रूपी प्रकाश या वीरत्व की जो अग्नि होती है उसमें सारे के सारे दोष जो हैं वो जल जाते हैं, भस्म हो जाते हैं। ये इसका भाव है। और ये बात हो गई, वैण सगई बता चुका हूं। अब यहां पर देखिएगा, पेखीजे मनी देखा जाता है, बालियां मनी लाने से रस पोष, रस का पोषण, अर्थात वैण सगई लाने से ही रस का पोषण देखा जाता है। परंतु वीर हताशन बोल, वीर रस की अग्नि में दिशे दिखाई देता है एक एक भी दोष काव्य दोष। भावार्थ यह है कि कविता में वर्ण सगई या वैण सगई का निर्वाह करने से सामान्यतः रस वृद्धि होती देखी जाती है। यहां पर सूर्यमल मीसण ये कहना चाहते हैं कि भाव यह है कि वास्तव में वैण सगई जो है उसी के माध्यम से रस में वृद्धि होती है, परंतु कभी-कभी वीर रसपूर्ण वचनों की अग्नि ज्वाला में वर्ण सगई न होने पर भी कोई दोष दिखाई नहीं देता है। अर्थात जैसे अग्नि सर्वभक्षी होती है जिसमें सारे कलुष कलमश जलकर के नष्ट हो जाते हैं, उसी प्रकार वीरत्वपूर्ण वचनों का जो प्रचंड ज्वाला होती है उस ज्वालमाला में वर्ण सगई अलंकार की अनुपस्थिति में भी कोई भी दोष जो है वो दग्ध हो जाता है। ये इसका भाव है। भाव यह है कि वर्ण सगई सामान्यतः रस का उत्कर्ष में सहायक ही होती है, तथापि कवि के कवि की वीरत्व से उद्वेलित ओजस्वी वागधारा में उसके न होने पर भी काव्य की प्रभविष्णुता अर्थात जो काव्य का जो प्रभाव है उसमें कोई अंतर नहीं आता। कारण क्योंकि वीर रसपूर्ण कविता के प्रभाव में सारे दोष जो हैं वो तिरोहित हो जाते हैं। आगे लिए चलता हूं। अब साथियों ये जो दोहा है उसमें वीर सतसई का प्रणयन जो है वो कब हुआ, वीर सतसई का जो रचना काल है उसके बारे में यहां पर बात की गई है। आइए इस एक सुंदर दोहे को हम लोग पढ़ते हैं।
बीकम बरसा बीतिया गण जो चंद गुणीस, बिसहर तिथि गुरु जेठ बदी समय पलटी शीस। मेरे साथ सभी साथी बोलिएगा, बीकम बरसा बीतिया, वैसे बीतियो नहीं है, बीतिया है मूल पाठ, ये गलती से हुआ है। आज की जो स्लाइड है इसमें बहुत सारी गलतियां हो गई है, बहुत जल्दबाजी थी, लेकिन चलिए कोई नहीं। बीकम बरसा बीतिया गण चो चंद गुणीस, बिसहर तिथ गुरु जेठ बदी समय पलटी शीस। कह रहे हैं कि बीकम अर्थात विक्रम संवत, विक्रम मनी जो विक्रम संवत है, विक्रम संवत जो है उसको बरसा, विक्रम संवत का बरसा मनी वर्ष के बीतियां बीत जाने पर गण मनी गिनो, गण मनी गिनो, चौ, चौ मनी, चौ का अर्थ होता है चार, चौ कितने चार, चंद चंद्रमा कितने एक, और गुणीस का मतलब क्या है उन्नीस, ये आपको ध्यान रखना है। बीकम बरसा बीतियां गुण चो चंद गुणीस, बिसहर तित गुरु जेठ बदी समय पलटी शीस। देखो ब ब ग ग ब ब स स, इस प्रकार से जब आप इसको पढ़ोगे तो बहुत आनंद आने वाला है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिएगा तो यहां पर बीकम बरसा बीतिया गण जो चंद गुणीस, बिसहर तिथ गुरु जेठ बदी समय पलटी शीस। साथियों बीकम अर्थात विक्रम संवत का वर्ष बीतियां बीत जाने पर गण अर्थात गिनो, चौ क्या चार, चंद चंद्रमा कितने एक, और गुणीस अर्थात कितने गिनो जो है उन्नीस। यहां पर देखो ये ये जो संख्या आई है वो कितनी आई है चार एक एक नौ। और एक नियम है कि अंका नाम वामतो गति, अंका नाम वामतो गति, जो अंक जो है उसकी वामतो उल्टी जो है गति होती है, वामतो गति, ये संस्कृत का एक नियम है, अंका नाम वामतो गति। इससे फिर जो है हम जो है पहले क्या लिखेंगे उन्नीस, और फिर जो है एक और चार लिखेंगे, ये वामतो गति हो गई। इसका मतलब वीर सतसई का जो रचना काल है वो क्या है बोलो उन्नीस सौ चौदह है, ये आपको ध्यान रखना है। और उन्नीस सौ चौदह में से क्योंकि ये विक्रम संवत है और विक्रम संवत आगे चलता है, उसमें से हम माइनस फिफ्टी सेवन करते हैं तब ये अठारह सौ सत्तावन, ये अठारह सौ सत्तावन जो है वो समय पलटी शीश, आपसे पूछा जा सकता है कि समय पलटी शीश का अर्थ क्या है, ध्यान रखना जो बोल रहा हूं। समय पलटी शीश का अर्थ यह है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो गदर हुआ था, जो क्रांति हुई थी, वही समय पलटी शीश है। समय ने पलटा खाया, शीश मनी शीर्ष पर आकर के समय ने पलटा खाया।
और उस समय 1914 अर्थात अठारह सौ सत्तावन ईस्वी और 1914 विक्रम संवत में इसकी रचना हुई। विषहर अर्थात विषहर जो शब्द है वो विषधर से बनता है। विष को जो धारण करता है वो कौन होता है? सांप, अर्थात नाग पंचमी। विषहर अर्थात सांप, तो सांप का मतलब क्या है? नाग पंचमी। क्या है यहां पर? विषधर का अर्थ क्या है? नाग पंचमी का दिन था। और ये तो हो गई तिथ, विषहर तिथ। और गुरु अर्थात बृहस्पति वार था। तिथि कौन सी थी? नाग पंचमी। विषहर तिथ का अर्थ क्या है? नाग पंचमी। ये आपको ध्यान रखना है। सेकंड ग्रेड का सहयोग लिया, बहुत सहयोग मिल रहा है, मुझे दुख है तक की कोर्स वैलिडिटी बढ़ा दीजिए। हाँ, इसमें बात करेंगे बाद में, चलिएगा पहले सेकंड ग्रेड का एग्जाम दीजिएगा। सेकंड ग्रेड तक जितने भी साथी जिन्होंने ले रखा था कोर्स, उनको सबको मैंने उसकी तिथि वैसे ही बढ़ा दी है, कहने की आवश्यकता ही नहीं है। बिसहर तिथ, अब आपसे पूछा जा सकता है कि बिसहर तिथ का मतलब क्या है, तो नाग पंचमी जो है वो बिसहर तिथ है। गुरु का अर्थ क्या है? गुरुवार, बृहस्पतिवार। वार क्या था? गुरुवार, बृहस्पतिवार। महीना कौन सा था? जेठ। जेठ का मतलब क्या है? जो ज्येष्ठ मास होता है वो। और बदी का अर्थ क्या है? कृष्ण पक्ष। पूरा अर्थ क्या हुआ कि जेठ की कृष्ण पक्ष गुरुवार और नाग पंचमी के दिन जो है 1914 अर्थात अठारह सौ सत्तावन में मैं सूर्यमल्ल मीसण इस कृति की, इस अद्भुत कृति की रचना शुरू करता हूं। और समय पलटी शीश, अर्थात ये वो समय था जब भारत में जो देशी राजा जो थे वो उन्होंने एकता दिखाते हुए जो है गदर किया था। अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम था उसकी ओर यहां पर संकेत है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिएगा, विक्रम संवत के अर्थात 1914 वर्ष व्यतीत होने पर ज्येष्ठ कृष्णा पंचमी गुरुवार के दिन सिर पर समय ने पलटा खाया, अर्थात देश की शीर्षस्थ या सर्वोपरि सत्ता के विरुद्ध राष्ट्रव्यापी आंदोलन जो है उठ खड़ा हुआ। अब आपसे ये पूछा जा सकता है इस दोहे के संदर्भ में संगत या असंगत, या आपसे यही पूछा जा सकता है, मुझे बार-बार यूं लग रहा है कि आपसे पूछा जा सकता है कि समय पलटी शीश इसका अर्थ क्या है, तो आप विशेष रूप से ध्यान रखोगे। इसका अर्थ यह है कि उस समय देश की शीर्षस्थ या सर्वोपरि सत्ता के विरुद्ध राष्ट्रव्यापी आंदोलन उठकर के खड़ा हो गया था। तात्पर्य यह है कि उस जमाने में जो महान राजनीतिक परिवर्तन हो रहे थे वे इतने नजदीक मालूम पड़ते थे मानो ये समय का परिवर्तन सिर पर ही हो रहा है। कवि ने यहां सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की ओर संकेत किया है, जिसके फलस्वरूप कवि को वीर सतसई के प्रणयन की प्रेरणा मिली। ज्येष्ठ कृष्ण पंचमी जो है ग्रंथ रचना आरंभ करने की तिथि है, यह आप ध्यान रखना है। तो आपसे इस दोहे को लेकर के प्रश्न किया जा सकता है। एक अच्छा प्रश्न पत्र यदि आता है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ऐसा हो सकता है। संवत का आरंभ ईस्वी सन के सत्तावन वर्ष पूर्व हुआ था, अतः विक्रम संवत से ईस्वी सन की गणना करते समय सत्तावन वर्ष को घटा लिया जाता है, जिससे विक्रम संवत 1914 का अर्थ सन अठारह सौ सत्तावन हो जाता है। समय पलटी शीश के द्वारा सन अठारह सौ सत्तावन की गदरकालीन परिस्थितियों की ओर संकेत किया गया है। इस पद में राजस्थानी भाषा का प्रयोग किया गया है। इस पद की पंक्ति बीकम बरसा बीतियों में वृत्त अनुप्रास अलंकार है। आगे हम जो है, अब यहां पर जो अंग्रेज जो सत्ता जो थी, उस अंग्रेज सत्ता का, अंग्रेज सत्ता का जो एक छत्र सत्ता का एक छत्र जो साम्राज्य है, एक छत्र साम्राज्य और भारतीय शासकों की, भारतीय शासकों की, भारतीय शासकों की अकर्मण्यता चित्रित है, अकर्मण्यता का चित्रण है, यह आपको ध्यान रखना है। चलिए यहां पर पांचवें दोहे पर हम आगे हैं। एक डंकी गिण एकरी भूले कुल सा भाव, सूरा आलस एस में अकज घुमाई आव। मेरे साथ बोलेगा, एक डंकी गिण ई करी भूले कुल सा भाव, सूरा आलस एस में अकज घुमाई आव। सूरा आलस एस में अकज घुमाई आव। एक डंकी मानी एक डंका, जिसको सर्वत्र एक ही डंका बजता है। ये वो समय था जब पूरा भारत जो है पराधीन हो चुका था। एक डंकी अर्थात एक छत्र जो है गिण, अर्थात एक, एक छत्र गिना जाता था। एकरी, एकरी का अर्थ क्या है? अंग्रेजों की जो सत्ता जो थी, एकरी एक का ही जो शासन जो था वो एक छत्र साम्राज्य था। और उस समय हमारे जो देशी जो राजा थे, भूले कुल सा भाव, अपना जो कुल का जो स्वभाव था, क्षत्रियों के कुल का जो स्वभाव था, क्षत्रियों में जो वीरोचित, जो दर्प, जो अहंकार, जो घमंड और जो युद्ध करने का जो कौशल होना चाहिए, उसको वो भूल गए थे। इसलिए क्या कह रहे हैं, एक डंकी गिण एकरी भूले कुल सा भाव, सूरा आलस एस में अकज घुमाई आव। अपने कुल का स्वभाव का मतलब क्या है? कुल का जो वीरोचित लक्षण है उसको सूरवीर भूल गए। सूरा आलस एस में, और जो सूरा मानी जो वीर सूरवीर है, जो शूरवीर है, मैंने आपको बताया ये श की जगह वो श हो जाता है। जो शूरवीर है वो आलस में, आलस्य में और ऐश में, जिसको हम ऐशो आराम बोलते हैं, जिसको हम ऐशो आराम बोलते हैं, वही यहां पर जो है ऐश है। अर्थात उस ऐश में जो है वो अपना जो है अकज, फालतू में ही, व्यर्थ में ही, अकार्य में ही, बिना किसी कारण के ही गुमाई खो रहे थे। आव का अर्थ क्या है? आयु। तो यह आप समझ गए होंगे मेरे साथ, एक बार फिर से बोलिएगा, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। इकडंकी गिण ई करी। अब आपसे यह पूछा जा सकता है कि इसका अर्थ क्या है। मानी अंग्रेजों का भारत पर एक छत्र राज हो गया था। इकडंकी गिण एकरी भूले कुल सा भाव, सूरा आलस ऐस में अकज घुमाई आव। जो है अकज बिना कारण के अपनी आयु को जो है घुमा रहे हैं, यह आपको ध्यान रखना है। एक डंकी, एक छत्र प्रभुता शासन मध्ययुगीन सामंती व्यवस्था से संबद्ध ये शब्द है, जिसके अनुसार जहां शासन या प्रभुत्व होता था वह नगाड़े पर केवल उसी का डंका गूंजता था। हालू झालू का इतिहास प्रसिद्ध युद्ध इसका ज्वलंत दृष्टांत है, जिसे लेकर ईसरदास ने, यह भी आपको ध्यान रखना है, हाला झालारी कुंडलियां ये इसकी रचना की थी। या एक डंकी से तात्पर्य एक छत्र स्थापित अंग्रेजी शासन से है, इसको आप महत्वपूर्ण करेंगे, जिसके फलस्वरूप तत्कालीन नरेश अपने परंपरागत शौर्य पराक्रम से विहीन हो भोग विलास में लिप्त हो गए थे। एक डंको, अब यहां पर प्रयोग का उदाहरण क्या है, एक जगह आया है, एक डंको वाज तो जावई छे, घोड़ारी कलल हुई रही छे। रे री का अर्थ है कि स्वभाव मनी स्वभाव, जो कुल का स्वभाव है, अर्थात भूमि व स्वातंत्र स्वातंत्र्य रक्षा के लिए हमारी यहां की परंपरा रही है। चाहे आप भगवान राम को लीजिएगा कि अपनी भूमि की रक्षा के लिए प्राण तक देने के लिए उद्यत हो जाते हैं। स्वातंत्र्य स्वातंत्र्य रक्षा के लिए मरने मारने का हमारा कुल धर्म है। ये कुल का जो स्वभाव है, भूले कुल स्वभाव, उसका यही अर्थ है। अकज का अर्थ क्या है? व्यर्थ में ही, बिना किसी कार्य के। ये अकज जो शब्द है इसका अकार्य, ये अकार्य तत्सम शब्द है और अकार्य से जो है अकज बनता है। गुमाई मानी खो दी, घमा दी, हम राजस्थानी में कहते हैं घमा दी। आव का अर्थ क्या है? आयु या जो जीवन है उसको यूं ही घमा दिया। कवि ने अंग्रेजों के निरंकुश शासन को देखकर भारतीय वीरों की जो अंतर्बाह्य स्थिति का सिंहावलोकन कराते हुए उनको जो है सावचेत किया है। क्या किया है कि देश में सर्वत्र अंग्रेजों की एकछत्र प्रभुता स्थापित हो गई है। शूरवीर अपने परंपरागत कुल धर्म एवं वीर स्वभाव को पूर्णतः विस्मृत हो गए हैं, भूल गए हैं। आलस्य एवं भोग विलास में लिप्त हो अपनी आयु जो है वो व्यर्थ खो दी है।
अर्थात विषय वासना में लीन हो अपना जीवन नष्ट कर दिया है और शत्रु ने हमारे देश पर जो है अधिकार कर लिया है। साथियों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय देश के अधिकांश तत्कालीन नरेशों ने उस राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति जो भूमिका निभाई थी, उससे कवि का हृदय क्षोभ और आक्रोश से भर गया। प्रस्तुत दोहे में कवि ने अपने परंपरागत कुल धर्म का स्मरण कराते हुए उनकी दयनीय स्थिति का सटीक चित्र खींचा है। कुछ नरेश इस स्थिति के अपवाद भी थे, जिनमें भरतपुर के राजा रणजीत सिंह, आउवा के ठाकुर खुशाल सिंह या कुशाल सिंह, खुशाल भी है कुशाल दोनों नाम है, और अमरकोट के सोढ़ा राणा रतन सिंह और नरसिंहगढ़ के राजकुमार चैन सिंह प्रभृति उल्लेखनीय है, जिन्होंने अंग्रेजी शासन सत्ता से जूझते हुए राष्ट्र की स्वतंत्रता वेदी पर अपने प्राणों को उत्सर्ग कर दिया। हमारे स्वाधीनता संग्राम के इतिहास में उनका नाम स्वर्ण अक्षरों में लिखा गया। कवि ने अपने वीर धर्म के प्रति जागरूक ऐसे शूरवीरों का अगले दोहे में उल्लेख किया है। क्या कह रहे हैं, बहुत शानदार, फिर से देखिएगा, एक बहुत अच्छा दोहा आपके सम्मुख में रख रहा हूं। कामायनी का थर्ड पार्ट जो है वो डाल दिया जाएगा। कल जो है मैंने एक टेस्ट लिया है, 80 प्रश्न केवल कामायनी से है, और कल शाम को संभव हुआ तो मैं आपको यूट्यूब पर उसका सॉल्यूशन उपलब्ध करा दूंगा। यहां पर देखिएगा, इन वेला रजपूत वे राजस गुण रंजाट, सुमरण लागा वीर सब वीरा रो कुलवाट। इन वेला रजपूत वे राजस गुण रंजाट, सुमरण लागा वीर सब वीरा रो कुलवाट। यदि आप देखिए, मैं संगीत को क्यों थोड़ा जो है वरीयता देता हूं। यदि आप संगीत गाते हुए संगीत के माध्यम से जब साहित्य को पढ़ते हैं, साहित्य का अर्थ ही है आनंद, साहित्य का अर्थ ही है उल्लास, भावों के साथ, उल्लास के साथ जैसी रचना है वैसे हमारे भाव होने चाहिए। यदि आप जो है इस प्रकार से इसको पढ़ोगे, दो बार यदि आपने पढ़ भी लिया तो ये अपने आप समझ में आ जाएगा। क्या कह रहे हैं, इन वेला रजपूत वे राजस गुण रंजाट, सुमरण लागा वीर सब वीरारो कुलवाट। और ये जो वेला जो थी, इन वेला, इन मानी इस समय, इस ये जो वेला, ये जो समय जो थी, उसमें वे राजपूत, अर्थात वे राजपूत या वे क्षत्रिय लोग जो युद्ध के लिए सदैव तत्पर रह, तत्पर रहते हैं, राजस गुण रंजाट। प्रिय साथियों, हमारे तीन गुण हैं, सत्व गुण, रजोगुण और तमोगुण। जिसमें रजोगुण होता है, जिसमें रजोगुण होता है वह क्षत्रिय होता है। जिसमें सत्व गुण की प्रधानता है वो हमेशा हंसता ही रहेगा, कुछ भी कर लो गुस्सा आता ही नहीं है। किसी का परीक्षण करना हो कि किसमें कौन सा गुण जो है वो प्रधान है, तो किसी को आप कुछ भी बोल दो, कुछ लोग ऐसे नहीं होते साधु संत टाइप, कुछ भी बोल दें गुस्सा आता ही नहीं है, इसका मतलब वो सत्व गुण है। और रजोगुण बात बात पर जो है राजस, अर्थात राजस का मतलब क्या है, ऐसे शूरवीर जो क्षत्रिय गुण से युक्त है, लिखोगे इसको साइड में, ऐसे शूरवीर, ऐसे ऐसे वीर जो जिसमें जो है क्षत्रियता या युद्ध का जो भाव है वो रंजाट।
उनकी रग रग में वो राजस गुण जो है वो आया हुआ है, रंगे हुए हैं, उससे वो युक्त है। सुमरण लागा वीर सब, ऐसे जो वीर जो थे उन्होंने वो सुमरण लागा अर्थात वो स्मरण करने लगे। वीरारो कुलवाट, अपने जो वीरता का जो कुल का जो वाट, कुल का जो धर्म है, कुल वाट मानी जो कुल का जो धर्म है उसको वो सुमरण स्मरण करने लगे। शब्दार्थ पढ़ेंगे। इन अर्थात इस वेला समय में राजस गुण, रजोगुण अर्थात क्षत्रियोचित वीर दर्प या वीर रोष, वीरत्व गुण गिनने, रंजाट मनी रंजित युक्त रंगे हुए, सुमरण लागा स्मरण करने लगे, कुल रीति का अनुसरण करने हेतु कटिबद्ध हो गए। कुल वाट, कुल का जो धर्म है, वीरोचित कुल रीति जिसके अनुसार अपने स्वत्व एवं स्वातंत्र्य की, स्वातंत्र्य की आ, वायु सर कितनी सुरीली, ओके चलेगा पुष्पा दावत। स्वातंत्र्य की, स्वातंत्र्य की रक्षा के लिए शत्रु से लोहा ले या तो उस पर विजय प्राप्त करना अथवा वीरता पूर्वक लड़ते हुए वीर गति प्राप्त करना, यह है कुल का वाट। अब यहां पर कविवर दुरसा आडा ने विरुद्ध छिहत्तरी में राणा प्रताप के संदर्भ में कुल वाट या खत्रवाट का परिचय दिया है। यह आपकी परीक्षा में नहीं आएगा इसलिए मैं लिए चलता हूं। आनंद इसका तब आता जब हम दो महीने पहले पढ़ते तो और अच्छा होता। चलिएगा, इस ये जो पद्य जो था इसमें वीर रस है, औज गुण है और गौड़ी शैली है। औज गुण है और गौड़ी शैली है, ये तीनों परस्पर संबद्ध है। जहां पर वीर रस होता है वहीं पर ओज गुण होता है, और जहां पर ओज गुण होता है वहां पर गौड़ी शैली होती है। हाँ, जिसमें गुस्से गुस्सा ज्यादा आता है उसमें राजस रजोगुण की प्रधानता होती है, और जो मूर्खता करता है उसमें तमोगुण की प्रधानता होती है, और जो हंसता ही हंसता है उसमें सत्वगुण की प्रधानता होती है। सत्वम लघु प्रकाश कमिष्टम उपष्टम भकम चलम च रजः गुरुवर्णकमेव तम प्रदीप बचार्थतो व्रती अन्यो नाभीभवाश्रे मिथुन व्रतेश गुणा। तो ये अभी आगे कभी बताऊंगा। कवि ने सन सत्तावन की क्रांति में क्रांति के समय वीर योद्धाओं के मन में उत्पन्न जोश का वर्णन किया है। अब यहां पर यहां से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, इसको आप महत्वपूर्ण करेंगे साथियों। वीर सतसई की उपादेयता, वीर सतसई की उपादेयता क्या है? बहुत सुंदर दोहा है। उपादेयता क्या है ये जो है वो इस दोहे में चित्रित की गई है। मेरे साथ आप लोग बोलोगे। सतसई दोहा मई मीसण सूरज माल। हाँ, ये तीनों एक साथ होते हैं, जहां पर वीर रस होगा, ओज गुण होगा और गोड़ी रीति होगी। ओके, चलो अब यहां पर क्या है बोलो। सतसई दोहा मई मीसण सूरज माल, जंपे भड़खानी जठई सुने कायरा साल।
सतसई दोहा मई मीसण सूरजमाल। सूरजमाल कौन है? सूर्यमल। मिश्रण, मिश्रण। सतसई दोहामयी, वो कह रहे हैं कि मैंने ये जो सतसई लिखी है ये दोहामयी, बहुत सुंदर सा और सरल सा है। सतसई दोहामयी मीसण सूरजमाल, जंपे भड़खानी जठई सुने साय कायरा साल। और वो कह रहे हैं मेरी जो ये सतसई है वो दोहामयी है। हालांकि इसमें पूरे 700 दोहे नहीं मिलते हैं, लेकिन ध्यान रखना तो जो है सतसई, फिर भी इसको सत, सतसई कहा गया है। सतसई दोहामयी, मिश्रण कह रहे हैं कि मेरी ये जो सतसई जो है वो दोहामयी है, और मिश्रण चारण कुल की जो शाखा में मैं सूरजमल, सूरजमाल मनी सूर्यमल मिश्रण जो मैं उत्पन्न हुआ हूं वो इसको दोहे के रूप में लिख रहा हूं। और इसकी महत्ता क्या है, इसकी उपादेयता क्या है, तो क्या कह रहे हैं, जंपई भड़खानी जठई। जंपई मनी जिसको कहने से, जंपई संस्कृत का एक शब्द है जल्प, और जल्प का अर्थ होता है कहना, कहना या बांचना जिसको हम बोलते हैं। जपई मनी जिसका जप करना, जिसका ध्यान करने से, जप करना या जिसके ध्यान करने से। वो कह रहे हैं कि ये दोहामयी जो मेरी वीर सतसई है उसका ध्यान करने से क्या होता है, भड़खानी जठई। भड़ ये योद्धाओं को खाने वाली है। योद्धाओं को खाने वाली कैसी है? जो योद्धा है वो इस यदि वीर रस से परिपूर्ण मेरी इस वीर सतसई का यदि श्रवण कर लेगा, यदि इसको सुन लेगा, तो भड़खानी, आपसे पूछा जा सकता है भड़खानी का अर्थ क्या है? ये योद्धाओं को खाने वाली है, सैनिकों को और जो शूरवीर हैं उनको खाने वाली है। कैसे? क्योंकि वो इसको सुन करके, वो इसको पढ़ करके और युद्ध में जाएंगे और वीर गति को यदि प्राप्त हो जाएंगे तो उनको खाने वाली है। लेकिन सुनई कायरा साल, जो कायर लोग हैं, कायरा जो कायर लोग हैं वो सुनई यदि इसको मेरी वीर सतसई को सुन लेंगे तो साल, एक संस्कृत में शब्द है शल्य, शल्य कहते हैं कांटे को। वीर लोगों के तो लिए वीर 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 पुरुषों के को तो ये खाने वाली है, लेकिन कायर लोगों के कांटे के समान चुभने वाली है। सुने कायरा साल, अर्थात जो कायर लोग हैं, साल का मतलब शल्य, कांटे की भांति जो है चुभने वाली है, ये इसका भाव है। चलिएगा, सतसई 700 छंदों के संग्रह वाला ग्रंथ, मिश्रण संस्कृत में मिश्रण, चारणों की एक शाखा, चारणों की गोत्र, सूरजमाल सूर्यमल, जपई संस्कृत में जल्प, प्राकृत में जंप, और यहां पर जपई हो जाएगा। कहता है, रचना करता है भड़खानी। भड़ जो है संस्कृत में होता है भट, भट का भड़ बन जाता है, यह आपको ध्यान रखना है। खानी मनी खाने वाली है, योद्धाओं को मर मिटने की प्रेरणा देकर उनका भक्षण करने वाली है। इस शब्द की लाक्षणिक व्यंजना अनूठी है।
वीरता परक दोहे सुनकर शूरवीर पर पौरुष का ऐसा रंग चढ़ जाता है कि वह युद्ध में कट मरने के लिए व्याकुल हो उठता है। अतः कवि ने इसे भड़खानी कहा है, यह पूछा जा सकता है। सुनो पाठांतर मनी सुनी, सुनते ही सुनने में साल, संस्कृत का शब्द है शल्य, सालने या कष्ट देने वाली, कायरों को कांटे की भांति चुभने वाली है, कष्ट देने वाली है, यह इसका भाव है। कायरों को इस विरोध वीरोत्तेजक वीर सतसई को सुनकर दुख होता है, क्योंकि अपनी कायरतावश वे इसमें निरूपित, इसमें जो रचित वीर के लिए जो आदर्श है उनका अनुसरण वो नहीं कर सकते और मन ही मन में लज्जा होती है और आत्मग्लानि से पीड़ित होते हैं। भावार्थ ये बता चुका हूं, वही भावार्थ है। चलेगा, यहां पर कवि ने अपनी वीर सतसई के उद्देश्य पर प्रकाश डाला है। प्राकृत भाषा के कवि हाल की गाथा सतसई से सतसई परंपरा आरंभ हुई थी, यह भी आपको ध्यान रखना है। चलेगा, नथी रजो गुण जानरा वा पूरो न उफाण, वे भी सुनता उफणई पूरा वीर प्रमाण। नथी रजोगुण जानरा, जानरा जिन नरु में नथी नहीं है। देखो गुजराती का शब्द है, हमारे संस्कृत में था नास्ती, प्राकृत में बन गया नथी, और गुजराती में हम कहते हैं ना वो वहां नहीं है तो नथी कहते हैं, नथी मनी नहीं है। जा नरा रजोगुण नथी, जिन नरु में रजोगुण मनी क्षत्रिय का क्षत्रियोचित उबाल नहीं है। जिन वीरों में, जिन लोगों में, जिन मनुष्यों में रजोगुण नथी, रजोगुण क्षत्रियोचित गुण नहीं है, वा पूरो वा पूरो न उफान, और जिसमें पूरा उफान नहीं है, वीरता जिसमें उफनती नहीं है, वीरता जिसमें धधकती नहीं है, वा पूरो न उफान, वे भी सुनता उफणे पूरा वीर प्रमाण। कितनी बड़ी बात कह रहे हैं कि मेरी जो ये वीर सतसई है उसको सुनकर के जा नरा नथी रजोगुण, जिनमें रजोगुण नहीं है, युद्ध करने का भाव नहीं है, जिसमें क्षत्रियोचित गुण नहीं है, और वह पूरो ने उफान, वीरता का पूरा उफान भी जिसमें नहीं है, वे भी सुनता उफणे, वे भी इसको सुनकर के उफणे वीरोचित जो है प्रकाश से भर करके उफनने लग जाते हैं, पूरा वीर प्रमाण। इसलिए मेरी ये जो सतसई है वीरता के लिए पूरी प्रमाण है, ये इसका भाव है। जिन पुरुषों में वीरोचित रोष मानी वीरत्व नहीं है, अथवा जिनके हृदय में शौर्य का उन्मेष हिलोरे नहीं जो है लेता है। बेटा ऐसा कुछ नहीं है, मैं जानता हूं, आप लोग भी जानते हो, मैं तो केवल आपको देखो क्या है ना, मुझे लगता है कि शिक्षक जो है ना वो उसको सारे के सारे जो है रोल भूमिकाएं, जितनी भी भूमिकाएं हो सकती है एक विद्यार्थी के जीवन में निभा लेनी चाहिए। मैं इसमें कितना सफल हूं ये तो आप लोग जानोगे।
ताकि आप लोगों का मन नहीं तो क्या है ना, हम जब क्लास में से बाहर निकलते हैं और यदि शिक्षक ने ढंग से नहीं पढ़ाया तो बाहर जाकर के सिरदर्द की शिकायत करते हैं कि सिरदर्द हो गया। तो मैं चाहता हूं कि आप लोगों का सिरदर्द नहीं हो, ऑनलाइन क्लासें हैं, ऑफलाइन होती तो कोई आनंद और था। चलेगा। जिन पुरुषों में वीरोचित रोष मानी वीरत्व नहीं है अथवा जिनके हृदय में हृदयों में शौर्य का उन्मेष हिलोरे नहीं लेता है, वह भी इस वीर रस प्रबोधिनी, वीर रस का प्रकाश कराने वाली वीर सतसई को सुनते ही शूरवीरों के समान प्रचंड क्रोधावेश में उबल पड़ते हैं। अर्थात उन पर भी मेरी वीर सतसई पढ़ करके सूरापन छा जाता है, वीर उन्माद छा जाता है। इस पद में याद रखेंगे, महत्वपूर्ण चीज है, उत्साह नामक स्थायी भाव होने के कारण वीर रस की निष्पत्ति हो रही है। एक चीज की मैं आपको आश्वस्ति देता हूं, जो मैं पढ़ा रहा हूं इसके बाद प्रश्न आपको परीक्षा में नहीं मिलेगा, हम वापस जब प्रश्न पत्र होगा तब मिल लेंगे, इसलिए ध्यान से सुनना बस। इस दोहे में प्रथम और चतुर्थ चरण में वर्ण सगाई अलंकार है। देखो कैसे, इसको भी देखो, प्रथम न न और प प, व व नहीं है, यहां पर नहीं है, वा व इसमें भी नहीं है, तो पहले और चौथे में तो वर्ण सगाई है क्योंकि यहां पर भी न है, न है, प प, लेकिन दू, दूसरे और तीसरे में नहीं है। इसलिए कहा कि प्रथम और चतुर्थ चरण में वर्ण सगाई अलंकार है। आपसे पूछा जा सकता है, यह प्रश्न भी आपको ध्यान रखना है। चलेगा। जे दोही पख उजड़ा जूझण पूरा जोध, सुनता वे भड़ सो गुणा वीर प्रकाशन बोध। शब्द शक्ति भी कराएंगे, मेथड भी कराएंगे, और साथियों जो है सिरदर्द बंद हो जाता है आपको सुनकर। चलेगा। हाँ तो सुमन, हाँ ये भाव तो है, लेकिन समस्या क्या है ना, मुझे लगता है मैं रात दिन पढ़ाता जाऊं बस और आप लोग सुनते जाएं, लेकिन मेरी समस्या है, मुझे लगता है कि बहुत सारी और चीजें हैं जिसको मैं देख रहा हूं, सब पूरा करा दूंगा। देखो थोड़ा सा लेट होती है mahiya pathshala, लेकिन कभी पीछे नहीं रहती है, ये आपको ध्यान रखना है। जे दो ही पख उजड़ा जूझण पूरा जोध। अब जब आप देखो वैन सगई को ध्यान करके पढ़ोगे ना, आप सबको बहुत मजा आएगा। जे दो ही पख उजड़ा जूझण पूरा जोध, सुनता वे भड़ सो गुणा वीर प्रकाशन बोध। दो, जे दो ही पख उजला। अब आपसे पूछा जा सकता है कि कवि यहां पर कौन से दो पख, पख का मतलब होता है पक्ष, पक्ष जो है क्ष का ख बन जाता है, तो पख मानी जिसके दो पक्ष, मातृपक्ष और पितृपक्ष। प्रिय साथियों, यहां पर सूर्यमल्ल मीसण ये कहना चाहते हैं कि जिसके मातृपक्ष और पितृपक्ष दोनों उजला, उजला मानी उज्जवल है, उज्जवल है, उज्जवल है, अर्थात जो दोनों पक्ष में वीरत्व का उज्जवल, उज्जवल वीरत्व की उज्ज्वलता यदि द्रष्टव्य है तो जूजन पूरा जोध। जोध कौन है? योद्धा।
संस्कृत में जो योद्धा है उसका जोध बन जाता है जूझण, मानी जूझने में, वो जो है जूझने में जो है युद्ध करने हेतु जो है जूझण जो शब्द है ना वो युद्ध से बना है, ये युद्ध शब्द है, युद्ध से ही क्या बना है बोलो जूझण, ये आपको ध्यान रखना है। संस्कृत में युद्ध है, प्राकृत में ये जुज बन जाता है, जुज। प्राकृत जो है ना, प्राकृत संस्कृत से प्राकृत जब आया तो ये जो है जुज बन जाता है, क्या बन जाता है, जुज बन जाता है। और फिर यहां पर जो है डिंगल में जूझण बन जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। जे दो ही पख उजड़ा, कवि कह रहे हैं कि जिसके दो पक्ष, दोनों पक्ष जिसके उज्जवल है, मातृपक्ष और पितृपक्ष, जूझण पूरा जोध, ऐसे क्योंकि माता पिता का जो असर है वो संतान पर पड़ेगा और वो जो है पूरे योद्धा है, युद्ध में पूरे योद्धा कहलाते हैं। सुनता वे भड़ सो गुणा वीर प्रकाशन बोध। बहुत इंतजार करते हैं आपकी कक्षा का। हाँ बेटा बिल्कुल जो है साथ ही रहूंगा मैं, आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा तब भी हम जो है ना बहुत सारे साहित्य पढ़ेंगे यदि आप लोग चाहोगे तो। सुनता वे भड़ सो गुणा, और जिनके दोनों पक्ष उज्जवल हैं, जो जो है जूझने में, युद्ध करने में योद्धा है, ऐसे लोग भी यदि मेरी वीर सतसई को सुनता, सुनने पर वे भड़, भड़ मनी वे भट्ट, जो भड़ मनी भट्ट जो है संस्कृत में होता है भट्ट, और भट्ट का भड़ बन गया मनी वीर। प्रिय साथियों ये वीर जो है उसी के सारे के सारे पर्यायवाची शब्द है, उसका सौ गुना जोश जो है मेरी वीर वीर सतसई का, वीर सतसई पढ़ करके उसका और सौ गुना जोश बढ़, बढ़ जाता है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि जिनके दोनों पक्ष उज्जवल है वो लोग भी यदि वीर सतसई को पढ़े तो यहां पर कितने गुना जोश बढ़, बढ़ जाता है, बोलो सौ गुना जोश बढ़ जाता है। वीर प्रकाशन बोध, और जो है वीर रस का प्रकाश जो है उसको बोध हो जाता है, उनके हृदय में वो जान हो जाता है, प्रकाशित करने के लिए ये पर्याप्त है। जो शूरवीर अपने दोनों ही पक्षों मातृपक्ष और पितृपक्ष से उज्जवल हैं, अर्थात वीरांगना माता है और वीर पिता, देखो वीरांगना शब्द होता है स्त्रीलिंग में, माता एवं वीर पिता के यशस्वी कुल में उत्पन्न हुए हैं और जूझने में पूरे योद्धा हैं, उन्हें तो इन वीरता परक दोहों को सुनते ही सौ गुना शौर्य प्रदर्शित अधिक करने की प्रेरणा मिलेगी, यह आपको ध्यान रखना है। और अर्थात सच्चे तथा वीर कुलोत्पन्न जो सुभट हैं, जो सुंदर योद्धा है, सुंदर का मतलब शरीर से नहीं, जो लड़ने में सुंदर है, उन पर तो इन दोनों को सुन वीरता का ऐसा रंग चढ़ेगा कि उसका पौरुष सौ गुना हो जाएगा और अंग्रेज क्या उनके वो भी भाग जाएंगे।
इस दोहे में कवि सूर्यमल मीसण ने देशभक्ति में वीर रस का संचार, राष्ट्र प्रेम और वीरता की भावना का जागरण किया है। अब साथियों, ये जो देखिएगा, ये जो पुस्तक है, आपको मैं बताना चाहूंगा, ये जो पुस्तक थी इसमें ये नौ दोहे तो नरोत्तम दास स्वामी के थे, लेकिन आगे वाले जो दोहे हैं वो ये ये पढ़ना है आपको, जो मैं अभी पढ़ा रहा हूं, पुस्तक वाले नहीं पढ़ना है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिएगा, और ये सारे के सारे दोहे जो हैं, मैंने देखिएगा, आप लोगों को दिख दिख रहा होगा, ये वीर सतसई है और इसके नीचे नाम लिखा हुआ है, देखिएगा, संपादक नरोत्तम दास स्वामी आपको दिखाई दे रहा होगा। और उस पुस्तक से जैसे हैं वैसे ही लिए हैं, लेकिन यहां पर वार्तनिक अशुद्धियां हैं, जल्दबाजी में जो है पीपीटी बनाई थी और इसलिए मैं इसको सुधार करूंगा, आप मेरे थोड़ा सहयोग करोगे ऐसी मुझे उम्मीद है। चलिए मैं शुरू करता हूं। रणहालीजे, अब यहां पर यह गड़बड़ है, रणहालीजे चारणा चाहे अब लग चैन, करे सुहड़ जिस करे सुहड़ जिसड़ी कहो विद सो दूर वर्ण ने। वर्ण नहीं है, बणई न है, वणई न, वणई न ऐसा है। यहां पर मैं इसको हाथ में ले लेता हूं, चलिएगा। रणहाली जे चारणा, जहां पर गलती होगी मैं सुधार करवा दूंगा, यह आपको ध्यान रखना है। मेरे साथ बोलो आप तो आनंद के साथ। रणहाली जे चारणा चाहे अब लग चैन, करे सुहड़ जिसड़ी कहो विद सो दूर बणई न। बणई न, बणई नहीं मानी बनता नहीं है, बनता नहीं, बनेगा नहीं या बनता नहीं। रण, रण कहते हैं युद्ध को। अब यहां पर चारण जाति जो है, चारण जाति को उद्बोधित कर रहे हैं, चारण जाति को उद्बोधित किया गया है, चारण जाति को उद्बोधित किया गया है। ये Pdf जो है इसमें मैं सुधार करके आपको mahiya pathshala ऐप पर दूंगा, इसलिए जिन लोगों ने भी मेरी पुस्तक ली है वो कृपा करके इसको सुधार लेंगे। और मैं यूट्यूब पे इस व्याख्यान को इसीलिए लेकर आया था क्योंकि राजस्थान में जहां जहां भी पुस्तक है, ये पुस्तक में गलती हुई है मुझसे। नौ ही दोहे थे जो अभी तक पढ़े, आगे के ग्यारह दोहे जो हैं इसमें नहीं है और इसलिए ये दोहे आपको पढ़ने हैं। चलिएगा, रण अर्थात युद्ध में, हालीजिए, हालीजिए का अर्थ है चलिए। हे चारणु युद्ध क्षेत्र में चलिए, चारणा हे चारणु रण हालीजे, बोलो हे चारणु, हे चारण कुल के लोगों, रण हालीजे, युद्ध में चलो, युद्ध में तुम्हें चलना होगा। चाहे अब लग चैन, चाहे मनी जो है, चाहे का अर्थ है देखो अब कोई जो है वो चैन नहीं है, अब चलो, अब अब तक आराम बहुत देख लिया, अब लग चैन, अब लग हम कहते हैं ना अब लग, अर्थात अब तक बहुत चैन से आप लोग सो लिए हैं, आराम से आपने रह लिए हैं। बिल्कुल मैक्स do well great शब्द है।
न ही जाने सदृशम पवित्रम ये विद्यते। आपने अच्छा पूछा है, मैं बताऊंगा, वैसे विषयांतर है। इस संसार में जान से पवित्र कुछ भी नहीं है। तत्स्वयं योग सिद्धि कालेन आत्मनि विन्दति, इसलिए स्वयं ही योग सिद्धि करके काल रूपी जो है, काल रूपी आत्मा में, अर्थात वो जो जो जान रूपी जो काल है उस आत्मनि विन्दति, उसमें प्रवेश करना चाहिए। चाहे अबलग चैन ऋण रण हालीजे चारणा, हे चारण जाति के लोगों, रण मनी युद्ध में हालना चाहिए। करई सुहड़, करई मनी कहते हैं, करई का अर्थ है कहते हैं, मेरे साथ साथ आप लिख, लिख लोगे, कहते हैं सुहड़, सुहड़ मनी जिसड़ी, जिसड़ी का अर्थ है जैसी तैसी, जैसी तैसी मनी वीर जैसी करनी करे वैसा उसका बखान करो। करई सुहड़, सुहड़ का अर्थ है वीर, वीर लोग जिसड़ी जैसी तैसी जो जो है करनी करता है, वीरों का जो स्वभाव है उसको वो जैसा कैसा भी कर रहा है उसको कहो, कहो का अर्थ है बखान करो। विद सो दूर न, विद यह काम, विद का अर्थ है ये विधि या ये कार्य, दूर ये सो, सो मनी यह विधि मनी कार्य, दूर न, दूर वणई न, दूर वणई न अर्थात दूर रह करके नहीं बनेगा, ये इसका भाव है। बात यह है, नोट्स वाले भी पढ़ने हैं क्या? बिल्कुल पढ़ने हैं। ये नौ दोहे जो है मैं आपको जो है विधिवत रूप से आपको टेलीग्राम पे जो है उपलब्ध करा दूंगा। चलिए अब थोड़ा सा आपका दायित्व बढ़ गया है, मैंने आपको कहा कि थोड़ी पीपीटी सही नहीं है तो मेरे साथ साथ आप लोगों को करना है। अब मेरे साथ बोलो, हे चारण के, चारण जाति के लोगों, रण अर्थात युद्ध में हालीजिए चालिए। पहली लाइन कंप्लीट हो गई। चाहे अब लग चैन, अभी तक आपने बहुत चैन से सोया है, सोए हो, इसलिए अब हमें युद्ध में चलना होगा। और युद्ध में चल के क्या करना होगा? करे सुहड़, करे सुहड़ जिसड़ी कहो, अर्थात जो सुहड़ मानी वीर लोग, जिसड़ी जो अर्थात जैसी करनी करता है उसको कहो, उसको अपने साहित्य के माध्यम से बखान करो, लोगों के सामने लाओ। विद सो दूर वणई न, अब यदि तुम दूर बैठ करके रहोगे तो ये दूर बैठने से, ये काम दूर रहने से नहीं बन सकता। एक बार यदि समझ में आ गया तो सभी लोग थम्स अप करेंगे। आगे मैं लिए चलता हूं। अब यहां पर ग्यारहवां दोहा क्या है? ग्यारहवां है, आगा चारण खाब का बीड़ी मोज वटंत, दूरा केम दकालना हूं चकता भड़हंत। ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई गड़बड़ नहीं है। आघा चारण खाब का बीड़ी मोज वटंत, दूरा केम दकालना हूं चकता भड़हंत।
पहले अर्थ पढ़ लो। खाने के पदार्थों, अब वो चारण जाति को कोसते हैं यहां पर। वो क्या कह रहे हैं कि खाबका मानी जो खाद्य पदार्थ है, अर्थात जो है खाबका का अर्थ है भोज्य पदार्थ, और जो खाद्य सामग्री है, भोज्य एवं जो खाद्य सामग्री है, खाद्य सामग्री सामग्री वटंत, वटंत मनी बांटे जाते समय, बांटे जाते समय, हे चारण जाति के लोगों, बांटे जाते समय, बीड़ी, बीड़ी का अर्थ वही है बीड़ी, वही जो बीड़ी जो पी, पीने वाली होती है बीड़ी, अर्थात तंबाकू जो है। आगा मनी आगे आगे, आगे का अर्थ है आघा, हम कहते हैं ना आगो बढ़े, अर्थात आगे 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 आगे। वो कह रहे हैं कि हे चारण जाति के लोगों, तुम खाबे खाबका मानी भोज्य और खाद्य सामग्री बटंत बांटे जाते समय और बीड़ी तंबाकू बातें जो है बांटे जाते समय मौज के साथ, मस्ती के साथ आगे आगे उसको जो है खाने के लिए और पीने के लिए दौड़ते हो। लेकिन दूरा केम दकालना हूं हूं चकता भड़हंत, दूरा मनी दूर से, दूर से, दूरा मनी दूर से, और केम मनी कैसे, केम का अर्थ है कैसे, कैसे, दकालना, दकालने का अर्थ है ललकारना, मनी ललकार, ललकार को प्रोत्साहित करने वाले, ललकार को प्रोत्साहित करने वाले, करने वाले वाले। और चकता, चकता का अर्थ है हुचकता, हुचकता जो है इसका अर्थ है हिचकने, हिचकते समय, हिचकते समय। भड़, भड़ जो है वो कहते हैं वीर को, और हंत अर्थात डूब के मरो या दुखपूर्ण शब्द है, दुखपूर्व, दुख दुखपूर्ण संबोधन है। ये संबोधन किसको किया गया है? चारण जाति को। हे चारण जाति के लोगों, खाने के पदार्थों और तांबुल की मौज के वितरण के समय चारण आगे आगे रहते हैं, परंतु अरे हंत, अरे वीरों के हिचके ने दकालना, हुचकता अर्थात हिचका, हिचकिचाने के समय प्रोत्साहित करने के लिए दकालना, हम कहते हैं ना दकाल दिया उसको, अर्थात प्रोत्साहित करने के लिए वे लोग दूर कैसे हैं, अर्थात दूरा केम दकालना, दूरा केम जो है आप लोग दूर कैसे हो। अब जब वीरों को प्रोत्साहित करने की आवश्यकता है तब आगे क्यों नहीं आते हैं, आप लोगों को पीछे नहीं रहना है, ये जो है इसका भाव है। अब साथियों यहां पर देखिएगा आगे का जो दोहा है ये भी थोड़ा सा गड़बड़ है, तो इसको मैं लिख देता हूं। ऊपर एक, एक लिख लीजिएगा, भोला भोला की चेहरो भंडा, चेरो भड़ा, भड़ा कहते हैं हे वीरों, भड़ा, भड़ा अर्थात हे वीरों, हे वीरों। भोला अर्थात भोला का अर्थ है भोले, भोला का अर्थ है भोले की चेहरों मानी निंदा करते हो। अब यहां पर जो है वीरों को संबोधित कर रहे हैं और वीरों को क्या बताया गया है? भोला। वीरों को संबोधित करते हुए क्या कह रहे हैं? वीरों को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि हे भड़ा, भड़ा अर्थात हे वीरों, भोला, हे भोले वीरों की चेहरों अर्थात तुम चारणों की निंदा क्यों करते हो। पहली लाइन जो है वो आपको समझ में आई होगी। भड़ा हे वीरों, भोले हे भोले वीरों की चेहरों, चेहरों का अर्थ है निंदा करना, लिखोगे साइड में, चेहरों का अर्थ है निंदा करना। तुम जो है चारण जाति की निंदा क्यों करते हो। ईखो चारण एण, ईखो मनी इनको, ईखो का अर्थ है इनको, या जो है एण, एण का अर्थ है ठीक से, ईखो मनी इनको, चारण जाति को ठीक से देखो। हे भोले वीरों, हे भोले वीरों, चारणों की बुराई क्या करते हो? चारणों को देखो तो सही, हमारी वीरता भी देखो, हमारी वीरता भी देखो। हम कितने ही भागने वाले कायरों को वचनों के, वचनों के चाबुक से, वचनों के चाबुक से ही काट डालते हैं। वचनों के, अब यह के हो, के हो अर्थात कितने ही, के हो अर्थात कितने ही, कड़ता, कड़ता का अर्थ है युद्ध भूमि से भागते हुए, युद्ध भूमि से भागते हुए, कितने ही युद्ध भूमि से भागते हुए कायरा अर्थात कायर लोगों को, कायर लोगों को वाढ़ा काट देते हैं, काट देते हैं। चाबुक वेण जो है, चाबुक वेण का अर्थ हो गया वचन रूपी चाबुकों से, वचन रूपी चाबुकों से हम काट देते हैं चाबुकों से। देखो पहले जो दो दोहे थे उसमें तो खाने में पीछे नहीं रहना, हाँ यहां पर आप लोगों को समस्या हो रही है लेकिन मेरी मजबूरी है, जैसे कैसे भी हमें इसको पूरा करना है, ध्यान रखिएगा। चलेगा साथियों, यहां पर क्या है, वो कह रहे हैं कि हे भोले वीरों, क्योंकि पहले दो दोहे जो थे उसमें चारण जाति को प्रबोधित किया, अब वो उन वीरों को कह रहे हैं, लेकिन वीरों को कैसे बता रहे हैं? भोले। हे भोले वीरों, तुम इन चारण जाति को एण ठीक से, एण का अर्थ है ठीक से देखो, देखो तो सही, क्या देखो, के हो अर्थात ये जो है युद्ध भूमि से आ, कायर, जब तुम कायर होकर के युद्ध भूमि से का कड़ता मानी युद्ध भूमि से भाग भागने के लिए लगते हो, भागने लगते हो, उस समय ये चारण जाति है जो अपने जो है वचन रूपी चाबुकों से, वचन रूपी चाबुकों से आपको फिर से उद्वेलित करती है और फिर से जो है आपको जगह देती है। ये इसका भाव है। चाबुक वेण में रूपक अलंकार है, रूपक अलंकार है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। चलिएगा आगे लिए चलता हूं।
और आगे हैं, भाट घना दिन भाकता कुल भूला भूकंत, रैया नेड़े रहिया नेड़े वीर ही जाना विरद जपंत। ये ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, चलिएगा। भाट घना दिन भाकता, अब यहां भाट जाति को जो है, भाट जाति को प्रबोधित कर रहे हैं। किसको? भाट जाति को प्रबोधित कर रहे हैं, उसको जगा रहे हैं। और सूर्यमल मीसण क्या कह रहे हैं? भाट घना दिन भाकता कुल भूला भूकंत, रैया नेड़े वीरही जाना विरद जपंत। भाट बहुत दिनों से कह रहे हैं, भाट घना दिन भाकता, मानी भाट जाति घना मानी बहुत से दिनों से भाकता अर्थात कह रहे हैं, कह रहे हैं। ये भाट जाति के जो लोग हैं वो बहुत दिनों से भाकता, भाकना जो है, भाकना जो है उसको राजस्थानी का शब्द है और भाकना का अर्थ है कहना, अर्थात भाट जाति के लोग जो हैं वो बहुत दिनों से कह रहे हैं, भाट बहुत दिनों से कह रहे हैं, उन्हें ये कहते हुए बहुत दिन हो गए कि कुल भूला भूकंत। अब आपसे यह पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा, मोस्ट करोगे, भूकंत अर्थात भू अर्थात धरती के, इस धरा के, इस पृथ्वी के, कंत अर्थात स्वामी, धरती के स्वामी। भाट जाति के लोग बहुत दिनों से ये कह रहे हैं कि ये पृथ्वी के स्वामी मानी राजा या क्षत्रिय लोग कुल भूला, अपने कुल की, अपने कुल के धर्म को भूला अर्थात भूल गए। ऊपर की दो लाइनें समझ में आ गई? हां बोलिएगा एक बार। भाट जाति के लोग बहुत दिनों से, भाट जाति के लोग बहुत दिनों से ये कह रहे हैं कि क्या कह रहे हैं कि पृथ्वी के स्वामी भूकंत अर्थात ये धरा के स्वामी, जो पृथ्वी के स्वामी है वो कुल भूला। कुल देखो वैसे तो कुल है, लेकिन क्योंकि पाथल पिथल वाला ये ल वाला जो है आपको ध्यान रखना, ये कुल है, ये ल ऐसा वाला है। कुल भूला भूकंत मानी धरती के जो स्वामी है वो अपने कुल की जो मर्यादा है, कुल का जो धर्म है, जो क्षत्रियोचित जो गुण है उसको वो भूल गए हैं। रैया नेड़े वीर ही, अब वो भाट जाति को प्रबोधित करते हुए कहते हैं कि रैया आप लोगों को रहना है नेड़े, नेड़े का अर्थ है समीप, मानी किसके समीप लेना है? वीर के, वीर लोगों के समीप ही आपको रहना है। जाना विरद जपंत, यदि तुम अब उन वीर, अब वीरों के निकट रहोगे तभी हम जानेंगे कि वे वीरद गाते हैं। वीरद का अर्थ है वीरों की प्रशंसा में। अंतिम पंक्ति का अर्थ फिर से बताना, बता दूंगा अंतिम पंक्ति इसी का ना, अभी बताऊंगा। जाना मनी जानेंगे, जाना का अर्थ है जानेंगे, विरद, विरद जो है वो स्तुति गान को कहते हैं। किसको? स्तुति गान। स्तुति गान जो है, जो भाट जाति के जो लोग हैं वो विरद करते हैं और इन्हीं की विरदावलियां हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो जाना विरद जपंत, जपंत बनी जपते रहते हैं, अर्थात गाते रहते हैं, जपते रहते हैं या गाते रहते हैं। हम तो तभी जानेंगे हे भाट जाति के लोगों, आप लोग बहुत दिन से ये कहते आए हो कि धरती के स्वामी भू के जो कंठ है वो अपने कुल की मर्यादा, कुल का स्वभाव, जो लड़ने का जो स्वभाव था उसको भूल गए हैं। अब मैं तुम्हें कह रहा हूं कि रैया नेड़े वीर ही, अब आपको वीर लोगों के समीप रहना है। जाना विरद जपंत, जब तुम ऐसा करोगे तभी मैं जान पाऊंगा कि जो है आप सच्चा विरद जो है वो गाते हो। ये इसके भाव हैं। अब यहां पर फिर से एक गड़बड़ हो गई है और चलिएगा ऊपर वाली लाइन में लिख देता हूं। ऊपर वाली लाइन है आगा आघा पड़वा ओळगण। ओळगण ऐसा शब्द है, ध्यान रखना, बहुत अच्छा है, पूछा जा सकता है। साथियों ओळगण का मतलब है जो ओळियों गाते हैं, अर्थात गाना संगीत, गान संगीत करने वाले, गान या संगीत करने वाले, करने वाले जो लोग हैं। जांगड़, जांगड़ जो है वो कौन है? ढोली जाति के लोग। अब ढोलियों का संबोधन है यहां पर। आगा मनी आगे आगे, पड़वा, पड़वा मनी रहते हैं, पड़वा का अर्थ है यहां पर रंग मेल। ढोली जाति के जो लोग हैं वो रंग मेल में बड़ी सुंदर सुंदर ओला ओळगण गाते हैं, ओळगण गाते हैं। और क्या करते हैं? जांगड़ जीमण जाग, जीमण जाग कहते हैं बारात को, और जब बारात इत्यादि जो होती है उसमें जीमणे में सबसे आगे रहते हैं। कौन? ढोली लोग। बाहर में दो क्या बता देंगे बेटा, जीमणे में सबसे आगे रहते हैं। क्या कह रहे हैं? हे ढोलियों, रंग मेल में गाने बजाने के लिए, रंग मेल में गाने बजाने के लिए और जाग मनी बारात की, जेवनार मनी जो जीमणे की जो है उसके लिए तुम लोग बढ़ चढ़ करके आघा, आघा मनी आगे आते हो, परंतु रण झड़ता भड़ दूर को सुनसी सिंधु राग। कौन आएगा यहां पर? दूर को सुनसी सिंधु राग, ऐसे होगा। रण झड़ता, अब यहां पर वो कह रहे हैं, परंतु रण मनी युद्ध में, युद्ध में, रण का अर्थ है युद्ध में, झड़ता मनी गिरते समय, रण में, ऋण, रण में या अर्थात युद्ध में जब गिरते समय भड़ मनी योद्धा जो लोग हैं वो तुम्हारा ये सिंधु राग जो है, ये सिंधु राग क्या होता है? सिंधु राग जो है वीर रस का एक राग है जो युद्ध के समय वीरों को प्रोत्साहित करने के लिए बजाया जाता है। आलसू जीमण में होशियार, हाँ बिल्कुल, राम नाम में आलसू जीमण में होशियार, तो ये इसका भाव है। तो वो ही कह रहे हैं कि फिर से देखिएगा, आगा पड़वा ओलगना, पड़वा रंगमेल में, आगा आगे आगे, और ओलगना मनी गाने बजाने में, रंग मेल में गाने बजाने में आगे रहते हो और जीमने में भी आगे रहते हो। लेकिन मैं तुम्हें अब 2012 में सिंधु राग वाला पूछा था आरपीएससी में। देखिए सिंधु राग जो है, मैं लिख देता हूं, आप लोग लिखो। सिंधु राग क्या होती है? सिंधु राग क्या होती है? वीर रस का एक राग है, वीर रस का एक राग है, वीर रस का एक राग है जो युद्ध के समय, जो युद्ध के समय, युद्ध के समय वीरों को प्रोत्साहित करने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए, करने के लिए ढोली जाति द्वारा, ढोली जाति द्वारा गाया जाता है। यह है सिंधु राग। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई आप रंग महल में जाकर के तो बड़ी बड़ी जो है राग अलापते हो। सर जी हमारी कोचिंग के नोट्स है उसमें भी वही वाले हैं जो आपकी बुक में। हाँ बिल्कुल चलिएगा। तो साथियों वो कह रहे हैं कि अब वो कह रहे हैं कि भाई आ, सुनो पहली बात, बीच में अभी एक आंसर नहीं करोगे। वो कह रहे हैं कि तुम गाने बजाने में आगे हो, जीवने में आगे हो, लेकिन हे ढोलियों मैं तुम्हें यह कहता हूं कि रण जड़ता भड़, अर्थात रण से भागते हुए, रण में रण करते समय, युद्ध करते समय जब वीर घिर रहे होते हैं उस समय तुम दूर से यदि सिंधु राग गाओगे तो कौन सुनसी, तुम्हारी राग को कौन सुनने वाला है। पर युद्ध भूमि से दूर क्यों हो? युद्ध में गिरते समय कौन वीर दूर से तुम्हारे उस सिंधु राग को सुनेगा? युद्ध होते ही तुम वीरों से दूर हो जाते हो। ये बिल्कुल सही बात है। चलिएगा पंद्रहवें दोहे पर हम आगे हैं और पंद्रहवां दोहा जो है आपके सामने मैं लिए चलता हूं साथियों। साथियों ढोलण ढोली नु कहई पुड़ो उतावळ माह, भीड़ई वहा दुहा चर भीड़ ना हसनाहा। यहां से भी कुछ प्रश्न आ सकता है और इसलिए मैं बार बार आपको कहने की आवश्यकता नहीं है, ऐसा होता नहीं है, mahiya pathshala में बहुत कम होता है, मजबूरी से आज पीपीटी सही नहीं बनी, इसलिए चलिए मैं आपको इसको अर्थ बता देता हूं। ढोलन अर्थात ढोलन जो है, ढोली की जो पत्नी है वो ढोली नो अर्थात नु मनी से कही मनी कह रही है। पूड़ो, पूड़ो का मतलब क्या है? ये पूड़ो जो है इसका अर्थ है जो है चलो, पूड़ो का अर्थ है चलो, उतावड़ मनी शीघ्रता से चलो। अब यहां पर कौन कह रही है? ढोलन। कई बार प्रश्न यह भी आता है कि वीर सतसई में किस किस का उल्लेख हुआ है, या आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि आरंभिक 20 दोहों में किस किस जाति का उल्लेख हुआ है, यह आपको ध्यान रखना। तो ढोलन जो है अपने ढोली से कह रही है, क्या कह रही है? पूड़ो उतावड़ माह, महा का मतलब क्या है? मैं, मां का अर्थ क्या है? मैं या ही, अर्थात ढोली जो है वो ढोलन से, ढोलन ढोली से कह रही है कि पूड़ो मनी चलो, उतावड़ शीघ्रता से चलो, भीड़ई वाहा दुहा चर, चर कौन है? सेवक।
देखो ढोलिन ढोली से कहती है उतावले होकर चलो, ये इसकी लाइन हो गई। वो कह रही है देखो सेवक मनिचर जो है वो योद्धा के, योद्धा के जो है, योद्धा के, योद्धा के घोड़े को, वहा का अर्थ है घोड़े को, वहा का अर्थ है घोड़ा, घोड़े को जो है भिड़ई, दुहा, दुहा जो शब्द है इसका अर्थ जो है वो योद्धा है, दुहा अर्थात योद्धा को। ढोली, ढोलन ढोली से कह रही है जल्दी चल, शीघ्रता से चल और देख ये जो सेवक है वो योद्धा के, वाहा दुहा मानी योद्धा के, वाहा अर्थात घोड़े को, भिड़ई मानी कस रही है अर्थात उसको वो कस रहा है, कौन? उसका सेवक। और भीड़, भीड़ ना सना, भीड़ जो है, भीड़ भिड़ई है, ये भीड़ नहीं है, फिर से इसमें गड़बड़ें बहुत हुई है। भिड़ई अर्थात भिड़ई, भिड़ई का अर्थ है जो है भिड़ई अर्थात वो जो योद्धा जो है आ, वो नाहा सनाहा, नाहा का अर्थ है नाथ, स्वामी, नाथ या स्वामी, नाथ या स्वामी। और सनाह का अर्थ पूछा जा सकता है कवच, क्या है बोलो? कवच, रक्षा का आवरण, कवच या आवरण। अब इसको पढ़ो। ढोलिन ढोली से कहती है उतावले होकर चलो, देखो सेवक योद्धा के घोड़े को कस रहा है और स्वामी कवच को कस रहा है। स्वामी जो है, स्वामी जो है कवच को, स्वामी कवच को कस रहा है। वीर युद्ध में जाने को तैयार हो रहा है, हमें भी उसे प्रोत्साहित करने के लिए जल्दी से उसके समीप जो है पहुंच जाना चाहिए, ये इसका भाव है। आगे लिए चलता हूं और पंद्रहवां सोलहवां दोहा आपके सामने है। अब यहां पर देखो बहुत सुंदर बात है। निधड़क सुतों के हरी तो भी विमुहा पांव, गज गेंडा धीर न धरई वज्र पड़े वगवाव। अब ये वावर भी है और वाव भी है, ये आपको ध्यान रखना है। वाव का अर्थ है गंध, गंध। वग का अर्थ है व्याघ्र, व्याघ्र। और वज्र पड़े मानी वज्र के समान, वज्र का सा, वज्र का सा। निधड़क, निधड़क का अर्थ है निशंक, अर्थ लिख लीजिएगा निशंक। सूतो सोरा है, कहरी सिंह। तो भी विमोहा, विमोहा मानी उल्टा, विपरीत, उल्टा या उल्टे जो है, जो है उल्टे पैर, उल्टे पैर, उल्टे पैर, पांव, पांव का मतलब पैर। गज हाथी, गज कौन? हाथी। गेंडा जानते ही हो। धीर न धरई, धीर अर्थात धैर्य, न धरई धारण नहीं करता है। अब देखो कवि यहां पर यह कह रहा है कि सिंह जो है, सिंह जो है वो निर्भय होकर सोया है। सिंह जो है <clears throat> वो निर्भय होकर के सोया है। निधड़क सूतो केहरी, केहरी का अर्थ क्या है? सिंह। निधड़क सूतो अर्थात निशंक होकर के सो रहा है, तो भी विमुहा पांव। जब शेर अपनी गुफा में निशंक होकर के, विशब्द होकर के सो रहा होता है, तब भी उसको देख करके जो है कौन कौन, गज गेंडा, ये धीर को नहीं धुरते हैं, और जो आ, बाकी जो लोग हैं वो भी जो है उसको देख करके उल्टे पांव वापस भाग जाते हैं। सिंह निर्भय होकर सोया है, वह गहरी नींद में है, वह गहरी नींद में है, तो भी हाथी और जो गेंडे जो है, हाथी और गेंडे जो है वो धीरज धारण नहीं कर पा रहे हैं और भय के मारे उनके पैर पीछे की ओर पड़ रहे हैं, पांव पैर विमुहा पीछे की ओर उल्टे पड़ रहे हैं। शेर तो सो रहा है तब भी ऐसा हो रहा है। वज्र पड़े वग वाव, ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। वज्र उस सिंह की गंध, वाव का मतलब है गंध, वग मनी उस व्याघ्र की, सिंह की जो गंध ही उन पर वज्र से गिरती है। जैसे वज्र से जो प्रहार होता है उसके माध्यम से व्यक्ति जिंदा नहीं बचता है, लेकिन उस शेर की जो गंध है वही इतनी जो है तेजस्वी है, वीरता से युक्त है कि जो है उसकी गंध से ही जो है उन उसकी गंध भी वज्र के समान गिरती है। सिंह स्वयं नहीं है पर उसकी गंध से ही हाथी और गेंडे जैसे पशु जो है वो घबरा रहे हैं। अन्योक्ति अलंकार है यहां पर, महत्वपूर्ण करोगे कौन सा अलंकार है? अन्योक्ति, क्योंकि प्रबोधित किसको कर रहे हैं वो? यहां पर हाथी और गेंडे कौन है? जो अंग्रेज है वो हाथी और गेंडे हैं, और यहां पर शेर कौन है? जो राजपूत है, जो तामस राजस गुण से युक्त है, जो क्षत्रिय है, वो जो है वो क्या है? उस व्याघ्र के समान है। इसलिए वो कह रहे हैं कि अपना अस्तित्व, अपनी अस्मिता को पहचानो, तुम्हारी गंध से वो भाग जाएंगे, लेकिन तुम जो है अपने अहंकार को, अपने स्वभाव को भूल गए हो। ये इसका भाव है। आगे कह रहे हैं, पग पाछा छाती धड़के, कालो पीलो दिहे, नैण मिरच सामो। नैण मिरच नहीं है, नैण मिरच नहीं है, नैण मिचई है। पग पाछा छाती धड़कई, कालो पीलो दिहे, नैण मिचई सामो सुनई, कवण हकालई सिंह, कवण हकालई सिंह। हकालई ललकारता है, ललकारना, ललकारता है। कवण कौन, सिंह सिंह, कालो पीलो दीहे, दीहे का अर्थ है दीर्घ आकार, ये जो अपने जो आ, आ, भारत के जो वीर योद्धा है उनका यहां पर वर्णन करते वो कह रहे हैं कि उनका वो शेर रूपी जो योद्धा है, सुनोगे बात को, जो शेर रूपी जो योद्धा है उनका कालो पीड़ो देह मानी काली पीली, अर्थात यहां पर लक्षणा यह है कि उनकी भयंकर उनकी भयंकर और दीर्घ आकार की देह को, उनके शरीर को देख करके पग पाछा छाती धड़के, जो जो दुश्मन जो है, जो शत्रु लोग जो है, उनका जो है वो पग पाछा, वो पैर पाछे जो है अर्थात उल्टे पैर भाग जाते हैं और उनकी छाती धड़कती है, अर्थात उनका भय इस प्रकार इस कदर उनके जो है मस्तिष्क पर हावी है कि वो काली पीली देह वाले जो भयंकर अपने योद्धा है उनको देख करके दीर्घ आकार। अब आपसे पूछा जा सकता है दीहे का अर्थ क्या है, तो दीहे का अर्थ है दीर्घ आकार वाले उस जो है व्याघ्र रूपी वीर पुरुष को देख करके जो जो कायर लोग हैं वो जो है भाग जाते हैं और उनकी छाती धड़कती है। और सामो, सामो का अर्थ है सामने आया हुआ देखकर, सामो का मतलब है सामने आया हुआ, सामो सामने आया हुआ, सुनई, यहां सुनई है ना, हाँ सुनई, सामने आया हुआ, सुनई का अर्थ है सुनकर, और उस वीर योद्धा को सामने आया हुआ सुनकर नैण अर्थात आंखें मिचई, मानी आंखें मिच जाती है, आंखें बंद हो जाती है, क्योंकि कहा जाता है कि कवण हकालई सिंह, यह सूक्ति है कि कौन होगा जो हकाली, जो सिंह को कौन जो है, कौन ऐसा व्यक्ति है जो सिंह के सामने आकर के उस सिंह को ललकार पाएगा। यहां पर भाव यह है, काला पीला भयंकर और दीर्घ आकार सिंह सामने आ रहा है। सिंह का मतलब है यहां पर भी अन्योक्ति है, जो शूरवीर है वो सामने आ रहा है। ये सुनते ही पैर पीछे पड़ने लगते हैं, छाती धड़कने लगती है, आंखें धन्य हो जाती है, आंखें धन्य नहीं बंद हो जाती है, आंखें बंद हो जाती है। उस सिंह को अर्थात उस शूरवीर रूपी सिंह को सामने आकर कौन ललकार सकता है, कौन किसका साहस ऐसा है, यह आपको ध्यान रखना है। इसमें भी अन्योक्ति अलंकार है, अन्योक्ति अलंकार है। वो ये कह रहे हैं कि हे भारतीय शूरवीरों, हे देशी राजाओं, यदि तुम जाग जाओ तो तुम्हें कोई हराने वाला जो है कोई भी नहीं है। दशानन में दीर्घ संधि है। चलिएगा और साथियों, अब यहां पर ऊपर की लाइन जो है फिर से छूट गई है, हेलो। अब यह पूछा जा सकता है हेलो का अर्थ क्या है? हेलो घर घर, हेलो घर घर को हुई, को हुई, को हुई, हुई का अर्थ है होता है, वही मानी होता है। और घर घर हेलो, हेलो का अर्थ है, है सखी, हेलो का अर्थ पूछा जा सकता है, हेला जिसको हम बोलते हैं, हे सखी। या एक सखी दूसरी सखी को संबोधन, संबोधित कर रही है, सखी के माध्यम से, चारण के माध्यम से, भाट जाति के माध्यम से, हर दृष्टि से प्रबोधित कर रहे हैं सूर्यमल मीसण। क्या कह रहे हैं अब यहां पर जो है, हाँ चलिए आहणी, आहणी होगा, आहणी, और चलिए बाकी ठीक है। हेलो घर घर को हुई पूछा पूछा छक पैगाम, हाथी हातल आहणी नाहर जिण रो नाम। मेरे साथ बोलिएगा, हेलो घर घर को हुई पूछा छक पैगाम, हाथी हातल आयणी नाहर जिण रो नाम। पैगाम का अर्थ है पूर्ण बल, पूर्ण बल। छक का अर्थ है पूरी तरह से या छक्कर, छक करके, हम कहते हैं ना छक करके उसने ऐसा काम किया, पिया। पूंचा जो है इसका अर्थ है कलैया, पूंचा जो है इसका अर्थ है कलैया। हाथी जानते ही हो, हाथल जो है उसका अर्थ है हथेली, हथेली। और आहणी मानी मार देता है, मार देता है, पटक देता है। नहार जो है वो सिंह को कहा गया है। और जिनरो, जिनरो अर्थात उसी को, जिनरो अर्थात उसी को नाम, उसी का, उसी का नाम। चलेगा। हे सखी क्या घर घर सबके पहुंचू, पहुंचू नहीं है पुणचू में, पुणचू करो, पुणचू में क्या घर घर, हे सखी, हेलो अर्थात हे सखी, घर घर को हुई, क्या घर घर सबके पुणचे, पुणचे जो है इसको बोलते हैं, ये पुणचा जो है उन पुणचू में पूर्ण बल होता है। पहली लाइन आ गई। पूंचा अर्थात पुणचे में, छक अर्थात जो है पूरी तरह से, पैगाम अर्थात पूरा बल होता है क्या। ऊपर वाली दो लाइनों का अर्थ है हे सखी क्या घर घर में अर्थात हर घर में क्या वीर होते हैं क्या, लक्षणा यहां पर यह है। क्या सब सिंह कहला सकते हैं जो है, क्या सारे सिंह कहला सकते हैं? जो हाथी को, जो हाथी जो है उसको सखी कौन सी शुद्ध है? देखो अच्छा पूछा है आपने बेटा, सखी जो है वैसे ये शुद्ध है, तो आप ये कहोगे कि आपने फिर है सखी क्यों लिखा है? है सखी इसलिए लिखा है क्योंकि नदी जो है उसको ऐसा लिखते हैं, लेकिन जब हम है नदी कहेंगे तो है नदी में ऐसा हो जाता है, संबोधन में ह्रस्व हो जाता है, संबोधन जो है वो ह्रस्व हो जाता है। ये कोई अहंकार नहीं, लेकिन ये हाथ आमतौर पर गलत नहीं लिखता है। चलेगा, इसको, इसकी मांसपेशियों को मैंने इतना सुधार दिया है, इतना बलिष्ठ कर लिया है कि जो है अब ये गलत नहीं होगा। हे सखी, सखी वास्तव में तो यह है, मैं जब कह रहा हूं कि मेरी सखी जा रही है, लेकिन हे सखी में यह आएगा, आपको ऐसे ध्यान रखना है। चलिएगा, हेलो घर घर को वही पूछा छक पे गाम, हाथी हातल आणई नाहर जिणरो नाम। हे सखी, क्या घर घर में हर व्यक्ति के पुंचू में बल होता है? अर्थात नहीं होता। वो कह रहे हैं कि जो हाथी को हथेली की थाप से ही मार डाले, हाथी को हाथड़ अर्थात हथेली की थाप जो है उसको आहणी, उसको आहणी अर्थात मार देता है। नाहर जिणरो नाम, नाहर जो है उसी का नाम होता है। और साथियों अब हम मैं लिए चलता हूं उन्नीसवें में। पहले जो है ऊपर वाली लाइन लिख देता हूं। खोयो, खोयो में, खोयो में घर में अवट, घर में अवट, कायर जम्बुक काम, सिंगा केहा देसड़ा, जेत रहे सो धाम। चलिए अब इसका अर्थ करते हैं। खोयो अर्थात खो दिया, खोयो अर्थात खो दिया, मैं मैंने, घर में अवट, अवट अर्थात आयु को। हे सखी, मैंने अपने जीवन को, मैंने अपनी आयु को जो है व्यर्थ में ही खो दिया, मैंने अपनी आयु को व्यर्थ में ही खो दिया। खोयो में घर में अवट। देखो विपरीत परिस्थितियां हैं, घबराना नहीं है, मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी बिल्कुल आनंद के साथ पढ़िएगा। आपको समस्या हो रही है मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी आनंद के साथ पढ़िएगा। खोयो में घर में अवट, कायर जम्बुक काम, सिंगा के हा देसड़ा, जेत रहे सो धाम। कहते हैं कि खोयो मनी खो दिया, मैंने घर में ही अपनी आयु खो दी। हे, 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 हे मनुष्य, मैं घर में रहकर जीवन को मैंने व्यर्थ गमा दिया। खोयो मैं घर में अवट, इसका अर्थ यह है। कायर जम्बुक काम, ये घर में बैठ करके जीवन को खोना, और जो है ये किसका काम है? जम्बुक कौन है? गीदड़। ये गीदड़ की तरह गीदड़ का काम है, ये शूरवीर का काम नहीं है। मैं घर में रह करके मेरे जीवन को खो दिया, ये काम तो कायरों और गीदड़ों का काम है। कायरों और गीदड़ों का काम है, कायरों और गीदड़ों का काम है। सिंगा के हा देसड़ा, वो कहते हैं कि सिंह जो है उसका कोई देश नहीं होता। वह सिंह का, सिंगा अर्थात सिंहों का केहा कौन सा देश अपना होता है? सिंहों का कोई देश नहीं होता। जेत रहे सो धाम, जेत अर्थात वो जठे, हम कहते हैं ना जठे, जहां भी जेत मनी जहां भी वो रहेगा, जहां भी रहे सो वही उसका धाम, वही उसका स्थान है, वही उसका घर है। सिंह जहां कहीं भी रहेगा वही उसका देश होगा। जम्बुक की तरह जो है मैंने जीवन मेरी व्यर्थ में ही खो दी, अब मुझे इसका बड़ा जो है पछतावा हो रहा है, ये इसका भाव है। आगे लिए चलता हूं साथियों, और ये जो है अंतिम दोहा आपके सामने जो है मैं रख रहा हूं। जिन वन भूलन जाबता, जाबता है ये, जिणवन भूलन जामता गेंद, हाँ गेंद ही है, गेंद गवये गिडराज, तिणवन जम्बुक ताखड़ा, ऊधम मंडे आज। मेरे साथ बोलोगे, बीसवां दोहे की तरफ हम आगे हैं। जिणवन भूलन जामता गेंद गवये गिडराज, तिणवन जम्बुक ताखड़ा, ऊधम मंडे आज। जिण वन भूलन जावता, कहते हैं कि जिस वन में भूल करके भी जाने का साहस नहीं होता, जिस वन में अर्थात सिंह का वन जो है, शूरवीर का जो देश है, उसमें भूल करके भी बड़े बड़े गेंद, गेंद जो है, देखो एक शब्द मैंने आपको पढ़ाया होगा, गयंद। गयंद कहते हैं हाथी को, और हाथी भी नहीं, गजराज को। गजराज जो है वो गेंद है, ये गेंद वो वाली नहीं है। गेंद गवये गिडराज, गवये जो है, गवये कौन है? गवये जो है वो है गेंडे। जिस वन में सिंह रहता था वहां पर भी भूल कर ने जावता, भूल कर भी नहीं जाते थे। कौन? गेंद गवये गिडराज। गिडराज कौन है? सुअर। जो जंगली सुअर होते हैं वो बहुत खतरनाक होते हैं। जिस वन में सिंह रहता था उस, उस वन में भूल करके भी कौन नहीं जाता था? मेरे साथ बोलिएगा, गेंद अर्थात गजराज, गवये, गेंडे और गिडराज सुअर नहीं जाते थे। तिणवन जम्बुक ताखड़ा, आज उसी तिण अर्थात उसी वन में, आज वही जो वन है उसके अंदर जम्बुक, जम्बुक मनी गीदड़, आज उसी जिस वन में सिंह रहता था, शूरवीर रूपी सिंह रहता था, उसमें भूल करके भी गजराज हाथी तक नहीं जाते थे, गेंडे तक नहीं जाते थे, भयानक जंगली सुअर भी नहीं जाते थे। तिण वन जम्बुक ताखड़ा, आज उसी जंगल में, आज उसी देश में अंग्रेज रूपी गीदड़ जो है वो ताखड़ा अर्थात शासन कर रहे हैं, आज उसी में वो शासन कर रहे हैं। ऊधम मंडे आज, और यहां पर आज जो है उधम अर्थात धमा चौकड़ी, धमा चौकड़ी आज जो है उसी वन के अंदर धमा चौकड़ी मंडे आज, आज धमा चौकड़ी जो है मान रहे हैं। आज धमा चौकड़ी के साथ वो अंग्रेज जो है पूरे भारत पर शासन कर रहे हैं, ये इसका अर्थ है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये साथियों 20 दोहे थे। मुझे पूरी उम्मीद है कि जो है आप लोग इसको बहुत अच्छी तरह से किया है। जिस वीर का कभी इतना आतंक था, जिस वीर का कभी इतना आतंक था कि बड़े-बड़े वीर भी उसके स्थान में जाने का साहस नहीं करते थे, वहां आज ओछे लोग उत्पात मचा रहे हैं। यहां पर भी अन्योक्ति अलंकार है और अनुप्रास अलंकार है। एक बार जाते जाते मेरे साथ फिर से एक बार इसको 20वें दोहे को हम गाएंगे।
जिणवन भूलन जावता गेंद गवये गिडराज, तिणवन जम्बुक ताखड़ा ऊधम मंडे आज। तो साथियों, मुझे लगता है कि हमने ये जो हमारा लक्ष्य जो था उसको पूर्णता से जो है प्राप्त किया है। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। आगे मैं प्रयास करूंगा कि आपकी जो है, आप लोग मुझे बताओगे कि मीरा जो मीराबाई जो है उसको मैं एक दो दिन के अंदर, एक या दो क्लास के अंदर जो है करवाने का मैं सोच रहा हूं। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप लोगों के जो है मैसेज में देख पा रहा हूं। चलिए, यदि आपको समझ में आया है तो बहुत अच्छी।